सलाम, नमस्ते, हेलो, केम छो। स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार Bank Masters पर। दोस्तों सुबह के छह बज चुके हैं, आपके Piyush Sir आ चुके हैं आपके लिए ताज़ा तरीन खबरें लेकर के। और आज तो बहुत ही शानदार सेशन रहने वाला है, क्योंकि भाई संडे की छुट्टी के बाद बहुत सारी news और बहुत सारी खबरें आ गई हैं। आज कम से कम 49 यानी उनचास खबरें हैं दोस्तों जो मुझे आपको बतानी है। तो फटाफट से जुड़ जाइए और सेशन को शेयर कर दीजिए। बहुत ही एक बार जो है जहां भी आपका रीच हो, पहुंच हो, लिंक हो, टेलीग्राम पे, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, इंस्टाग्राम पे, जहां भी आप भेज सकते हैं दोस्तों, इसे जो है शेयर कर दे। ओके दोस्तों, P S R ten, P S R ten जो है यहाँ पे आपका आ, कोड है, मतलब मेरा कोड है, जिससे आप Unacademy लर्नर ऐप को डाउनलोड करके मेरे फ्री लेक्चर्स पा सकते हैं। पी एस आर टेन कोड को यूज करके अनलॉक कर लीजिएगा। दोस्तों Unacademy लर्नर ऐप पर मेरी क्लास सुबह साढ़े आठ बजे, साढ़े आठ बजे जो ग्यारह बजे क्लास होती थी वो अब साढ़े आठ बजे शिफ्ट हो गई है। Best two hundred plus current affair and banking awareness की। और ग्यारह बजे दोस्तों शिफ्ट हो गई है आपकी नवंबर की मंथली रिवीजन। रात को साढ़े दस बजे दोस्तों बैंकिंग अवेयरनेस पे मेरी क्लास हो रही है। बैंकिंग अवेयरनेस पर मेरी क्लास हो रही है दोस्तों, इसे भी आप लोग ऐप पर जो है पा सकते हैं। ऐप पर मुझे फॉलो करने के लिए बैंक एग्जाम कैटेगरी में पीयूष सिंह नाम से सर्च कर ले, या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है वहां से आप मुझे फॉलो कर ले। गुड मॉर्निंग आरजे वसु, संगीता, पिंकी, रूपाली, सभी लोगों को भैया नमस्कार, राधे राधे, सुप्रभात, प्यार भरा नमस्कार। दोस्तों छह बजे तो अपनी सुबह Bank Masters पर क्लास होती है, शाम को छह बजे दोस्तों स्पेशल टॉपिक पे मैं लेक्चर लेता हूं जो आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं, करंट टॉपिक्स होते हैं, बर्निंग टॉपिक्स होते हैं। जैसे अभी मैंने एक आरबीआई की सीरीज चलाई थी आठ क्लासों की। आरबीआई ने क्या क्या गाइडलाइंस दो हज़ार इक्कीस में बदले, जहां से इस बार sbi clerk में क्वेश्चन आए थे, जहां से रीजनल रूरल बैंक में क्वेश्चन आए थे, उन सभी का पोस्टमार्टम हो गया। आठ क्लास है, इस क्लास को जरूर देखिएगा। इसके बाद रात को नौ बजे वाईफाई स्टडी 2.0 यूट्यूब पे हमारी सिक्स मंथ Current Affairs होती है। दोस्तों वीकली रिवीजन वाली क्लास जो है आपका वाईफाई स्टडी पर होती है, वो आ, केवल सैटरडे संडे को होती है। वीकली Current Affairs रिवीजन की क्लास दोस्तों कल हुई है दो बजे। अब ये सारे लिंक अलग-अलग आपको मिलेंगे कहां? अब आपको वीकली रिवीजन का लिंक चाहिए तो कहां मिलेगा? तो GA by Piyush sir Telegram पे आपको मेरे सारे लेक्चर्स के लिंक्स मिल जाएंगे, आप जाके देख सकते हैं, पीडीएफ्स मिल जाएंगे, कंटेंट मिल जाएंगे, ठीक है।
Unacademy लर्नर ऐप को डाउनलोड करके दोस्तों आप मुझे फॉलो कर लीजिए, मेरे सारे लेक्चर्स ऐप पे जो हो चुके हैं वो भी मिल जाएंगे। और ये साढ़े आठ बजे वाली क्लास जो है क्विज बाई पोल के थ्रू होती है, जिसमें आप अपने टेस्ट को अपने आप को आंकते हैं कि मेरा कैसा नंबर आ रहा है, क्या मेरी रैंकिंग आ रही है, ठीक है दोस्तों। बहुत सारे बैचेस आपको अनअकैडमी ऐप पर मिलेंगे, जिसमें मेरा पॉइनियर बैच यहां स्टार्ट हो रहा है दोस्तों आठ दिसंबर से। आठ दिसंबर वेडनेसडे को यहाँ पे बैच स्टार्ट होता है। तो मेरा दोस्तों sbi po मेंस के लिए या ibps po के लिए या फिर आप क्लर्क के लिए, किसके लिए भी तैयारी कर रहे हैं, ये पॉइनियर बैच आ रहा है, जिसमें Radhe sir reasoning, Dharmendra sir math और शीना मैम इंग्लिश और मैं जीए पढ़ा रहा हूं दोस्तों। यहाँ पे ये क्लास आठ दिसंबर से, ये प्लस वालों के लिए है, अभी इनरोल कर ले, ग्यारह बजे होगी, इनरोल कर ले दोस्तों प्लस वाले अपने आप को इन सारे कोर्सेज में। और मेरी ऐप पर भी जो क्लास होती है उसमें भी आप लोग इनरोल कर लिया करो, ठीक है, इनरोल कर लिया करो, ओके। क्योंकि ये जो क्लास बहुत एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण क्लास है जो मैं करने वाला हूं, और इस बार पूरे मंथ डबल यानी डेढ़ डेढ़ घंटे करके पूरे मंथ जो इस बार मैं आपको पढ़ाने वाला हूं। राधे राधे गौरव, राम, शिवानी, सभी लोगों को भैया नमस्कार। एक साल का सब्सक्रिप्शन पे चार मंथ एडिशनल, दो साल के सब्सक्रिप्शन पर आठ मंथ एडिशनल। अगर देखा जाए तो पर मंथ की कॉस्टिंग जैसे जैसे आप ज्यादा मंथ लेते हो कम होती चली जाती है। दिखने में अठहत्तर सौ लग रहा है, लेकिन तीन सौ पच्चीस रुपये पर मंथ कॉस्टिंग आ रही है, दस रुपये पर डे। और अगर आप चौबीस प्लस आठ यानी कि बत्तीस महीने मिल जा रहे हैं आपको, तो आपको जो है यहाँ पे, और मैं आपकी आर्थिक मदद भी करता हूँ, जो लोग भाई गरीब हैं या जिनको पढ़ने में कोई विघ्न आ रही है, दिक्कत आ रही है, वो GA by Piyush sir पे मुझसे कांटेक्ट भी कर सकते हैं। दोस्तों P S R ten code use करेंगे तो और कॉस्टिंग कम आ जाएगी, क्योंकि दस परसेंट का आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा, ठीक है। आइकॉनिक फीचर आया है डाउट सॉल्विंग में, रेज हैंड्स में, लाइव क्लासेस में आपको प्रायोरिटी दी जाएगी, उसमें तीन सौ नब्बे रुपये पर मंथ यानी नौ हज़ार तीन सौ साठ रुपये हो जाएंगे। कुछ बच्चे होते हैं जिन्हें स्पेशल ध्यान बोलते हैं कि हमें दीजिए। प्लस कोर्स दोस्तों आप लोगों का आ चुका है, जिसमें कि आपको दो साल के लिए कुछ नहीं करना है, ना अलग आपको कोर्स के लिए कोई एग्जाम आया तो लेने की जरूरत है, ना अलग मॉक टेस्ट लेने की जरूरत है। हर टीचर का आपको एक्सेस मिल जाएगा, यानी कि अनअकैडमी पे जितने भी जुड़े हुए टीचर हैं, चाहे वो किसी भी यूट्यूब पे पढ़ा रहे हैं, अनअकैडमी से जुड़े तो दोस्तों आपको एक्सेस उनका मिल जाएगा, unlimited access, weekly test, live class और स्टडी मटेरियल्स के लिए, एक्सपर्ट गाइडेंस के लिए, पर्सनल गाइडेंस के लिए, एक्सपर्ट गाइडलाइंस के लिए, स्टडी प्लानर के लिए आपको अलग अलग जगह भटकने की जरूरत नहीं है। सारी स्ट्रेटजी और सारी चीजें आप लोग को यहाँ पे बताई जाएगी। रेज हैंड का ऑप्शन है, जैसे कुछ नए बच्चे होते हैं उनको पता ही नहीं है सिलेबस क्या है बैंकिंग का, बैंकिंग का सिलेबस ही क्या है।
तो बहुत सारे वो जो है आपको यहाँ पे स्ट्रेटजी बताएंगे, गाइडेंस बताएंगे, सारी चीजें। क्लास के दौरान आप अपने टीचर से कॉल जैसे बात कर सकते हैं, रेज हैंड करके। इसको अच्छा, Unacademy भी मदद करता है आपकी, केवल Piyush Sir ही नहीं, Unacademy भी आपकी मदद करता है मेधावी छात्रों की। मेधावी छात्र जो पचास क्वेश्चन कर सके और ज्यादा नंबर ला सके, तीन हजार रैंक वालों को स्कॉलरशिप मिलती है, टॉप थ्री को हंड्रेड परसेंट यानी सब्सक्रिप्शन मिल जाता है एक साल का। संडे को सुबह दस बजे ये क्लास होती है दोस्तों, ये टेस्ट होता है Unacademy ऐप पर। Unacademy ऐप को अभी डाउनलोड कर ले मेरी क्लास देखने के लिए भी, तीनों क्लास जिसमें मैं रात को साढ़े दस बजे बैंकिंग को एकदम जीरो से पढ़ा रहा हूँ, मतलब types of account, types of loans और ऐसी छोटी छोटी चीजें भी मैं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, ऐप पर, ठीक है। तो ऐप पर ही ये टेस्ट भी होता है, ये टेस्ट देने के लिए भी ऐप डाउनलोड कर ले और जब भी अनलॉक करे तो P S R ten code का यूज करें, P S R ten code का यूज करें। तो रोज सुबह साढ़े आठ बजे दोस्तों ये क्लास होती है, six month current affair banking awareness के साथ। इसे आप लोग फ्री स्पेशल क्लास है, ये तीनों क्लास मेरी फ्री है, जो साढ़े आठ बजे है, ग्यारह बजे है और रात को साढ़े दस बजे, तो एकदम टेंशन भी मत लीजिएगा। Okay, good morning Basant, Sanju, Anurag. Anurag ने कहा है कि कोई भी लक्ष्य बड़ा नहीं, जीता वही जो डरा नहीं। क्या बात है, बहुत बढ़िया, क्या बात है। आज व्लादिमीर पुतिन आए हैं, उनके डिफेंस मिनिस्टर और फॉरेन मिनिस्टर भी आए। डिफेंस मिनिस्टर और फॉरेन मिनिस्टर के बीच में टू प्लस टू वार्ता होती है। कौन सी वार्ता होती है? टू प्लस टू वार्ता होती है। दोस्तों, what are the points that are correct with respect to tenth quarterly bulletin of periodic labour force survey? Labour force किसे कहते हैं? जब आप बेरोजगारी दर निकालते हैं तो आप कितने लोगों को रोजगार दिए हैं उसको टोटल पॉपुलेशन से डिवाइड नहीं करते, लेबर फोर्स से डिवाइड करते हैं। और लेबर फोर्स किसे कहते हैं? जो पंद्रह साल से अधिक की उम्र के लोग होते हैं उन्हें हम अपना लेबर फोर्स कहते हैं। और एक ऐसा भी कैटेगरी होता है जो कि नौकरी नहीं करना चाहता, कुछ करना ही नहीं चाहता, उनको भी लेबर फोर्स में काउंट नहीं किया जाता है। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है? जैसे कि उसमें चार कैटेगरी, जैसे ए कैटेगरी क्या है, पंद्रह साल से कम वाले। बी कैटेगरी क्या है, पंद्रह साल से ज्यादा वाले जो काम करना चाहते हैं उन्हें काम आ, नहीं मिल रहा है। सी कैटेगरी जो पंद्रह साल से अधिक वाले हैं और जो काम करना ही नहीं चाहते हैं, है ना। और एक कैटेगरी मान लो डी कैटेगरी जो पैंसठ साल से ऊपर वाले, जो बहुत बुजुर्ग हो गए। तो दोस्तों पंद्रह साल से कम वाले को नहीं लिया जाएगा, पंद्रह साल से ज्यादा वाले में जो आ, काम नहीं करना चाहते उन्हें भी नहीं लिया जाएगा, और जो बहुत बुजुर्ग हो गए उन्हें भी नहीं लिया जाता है। तो केवल लेबर फोर्स, लेबर फोर्स किसे कहते हैं, ठीक है, समझ गए। अब इसी से बेरोजगारी की दर निकाली जाती है। Unemployment rate for people of 15 age and above in urban area increased to 9.3% in January to March 2021, यानी कि बेरोजगारी दर 9.3% हो गई है, बढ़ गई है, 9.1% से बढ़ गई है। ओके, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए, तो आज लेबर फोर्स भी सीख गए आप लोग कि किसे कहते हैं। Very good. Labour force participation rate in current weekly status in urban area for those 15 year and age disease decreased. अब जाहिर सी बात है कि जब बेरोजगारी की दर बढ़ी है तो लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट घटा ही होगा, क्योंकि लेबर फोर्स को काम नहीं मिल रहा है तो पार्टिसिपेशन रेट घटा है। तो दोस्तों हाँ, पार्टिसिपेशन रेट इसलिए भी घटा है कि कोरोना में कुछ लोग अब यही मान के चल बैठे हैं कि अब गांव में रहो, काम वाम नहीं करना है और अब कोरोना सही होगा तो जाएगा। और कुछ लोग को दो साल के लॉकडाउन में आराम तलबी की आदत भी लग गई है, आराम तलबी की आदत भी लग गई है, तो पार्टिसिपेशन रेट इसलिए भी कम हो सकता है। तो मिनिस्टर तो पार्टिसिपेशन रेट के दो कारण है, एक तो सरकार नौकरी नहीं दे रही है, सरकार के पास रोजगार नहीं है, और दूसरा कि लोग भी गांव पहुंच गए हैं जो शहर में थे, मजदूर, प्रवासी मजदूर, ये लोगों का भी जो है कि एक वो है, ठीक है, समझ गए। तो दोस्तों जो है यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ, अब इसमें आपको बताना है कौन सा पॉइंट सही है। Ministry of labour and employment ने इस रिपोर्ट को, इस सर्वे को दिया है। तो दोस्तों कभी भी जो आंकड़े होते हैं, कभी भी जो बेरोजगारी का आंकड़ा होगा, महंगाई का आंकड़ा होगा, जो जीडीपी का आंकड़ा होगा, बेरोजगारी का आंकड़ा होगा, ये आंकड़े दोस्तों मॉस्पी देता है, लेबर मिनिस्ट्री नहीं देता है। Ministry of statistics and programme implementation, सांख्यिकी मंत्रालय और कार्यक्रम क्रियान्वयन मंत्री, जो कि राव इंद्रजीत सिंह है, जो गुड़गांव से आते हैं, है ना। जीडीपी ईडीपी जब मैं आपको पढ़ाता हूं तो ये बात बताता भी हूं, ठीक है। तो दोस्तों यहां पर देखा जाए तो यहां पे केवल ए और बी पॉइंट सही है, ए और बी पॉइंट सही है यहां पे, ठीक है। चलो देखिए यहां पे लिखा भी है कि एनएसओ इसकी आंकड़े देता है, जीडीपी, इन्फ्लेशन, पॉवर्टी, अनएम्प्लॉयमेंट, इसके लिए एक संस्था बन गई सीएसओ और एनएसएसओ को मर्ज करके।
मौसपी मंत्रालय के अंतर्गत ये आता है जिसने ये रिपोर्ट दी है। ओके, चलिए अब आगे बढ़ते दोस्तों अगले प्रश्न पर। जी ट्वेंटी की अध्यक्षता यानी presidency of G twenty change हो गया, अब किसमें बदल गई है? अभी तक इटली के पास इसकी प्रेसिडेंसी थी, अब किसके पास चली गई है? और India will be host the GDP G twenty presidency from which year entered the G twenty troika. Troika मतलब क्या है? एक तो जहां अभी हो रहा है वो एक तीन देशों का एक ट्रॉइका बन गया, जहां अभी हो रहा है, जहां अगले साल होगा और जहां उसके अगले साल होगा, यानी Italy Indonesia India, Italy Indonesia India, Italy Indonesia India, इनका एक ट्रॉइका बन गया, जी ट्वेंटी ट्रॉइका। ठीक है, तो यहां प्रेसिडेंसी दोस्तों अब इटली से किसको ट्रांसफर कर दी गई है? ये जो है इंडोनेशिया को ट्रांसफर कर दी गई, जकार्ता जिसकी कैपिटल है। और दोस्तों 2022-23 में जो है ये भारत को मिलेगा। 2022-23 क्यों लिखा है? क्योंकि दोस्तों ये दिसंबर में प्रेसिडेंसी चेंज होती है, तो दिसंबर 2020 में इनको मिला, 2021 तक ये चला है, मतलब साल के आखिरी में मिल जाता है और अगले साल के शुरुआत से जी ट्वेंटी शुरू हो जाता है। ठीक है, दिसंबर 2020 में इनको मिला था इटली को, 2021 में ये चलाए। अभी देखो दिसंबर चल रहा है और 2021 चल रहा है, ये इंडोनेशिया को मिला, इंडोनेशिया अब इसको 2022 में चलाएगा और अगले दिसंबर में यही प्रेसिडेंसी जो है किसको मिल जाएगी? भारत को मिल जाएगी, इंडिया को मिल जाएगी। और फिर वो 2023 में पूरा जी ट्वेंटी की अध्यक्षता करेगा और अलग-अलग लेवल की मीटिंग करेगा। ठीक है, तो इसलिए 22-23 लिखा है। ठीक है, इसलिए इंडोनेशिया का, आ, ठीक है, इसलिए भारत के लिए क्या लिखा हुआ है यहां पे 22-23, भारत का क्या होगा? 22-23 होगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। तो जी ट्वेंटी में देखो तो दोस्तों 19 देश है और प्लस एक यूरोपियन यूनियन होता है। Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, Russia, Saudi Arabia, South Africa, South Korea, Turkey, United Kingdom, United State और यूरोपियन यूनियन। ठीक है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस और बीस। ठीक है, क्लियर है। चलिए, यूरोपियन यूनियन में खुद तो 27 कंट्रीज आती हैं, खुद 27 कंट्रीज आती हैं यूरोपियन यूनियन में, और 19 इसमें, और 1927 जोड़ लो, सोचो कितनी कंट्रीज है जी ट्वेंटी। खाली कहने के लिए जी ट्वेंटी है।
दोस्तों इस बार जो 2022 जो इंडोनेशिया में होने वाला है, इंडोनेशिया में जो आ, होने वाला है उसके लिए जो थीम है वो क्या है? Recover together recover stronger, recover together और रिकवर स्ट्रॉन्गर, ठीक है, इंडोनेशिया की थीम है। ओके, क्लियर है, याद रहेगा। और जो 2022-23 में जो भारत को अध्यक्षता मिलने वाली है उसके शेरपा कौन चुने गए हैं? पीयूष गोयल। पूरा प्रबंधन किसके पास है? जो हमारे कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्टर हैं पीयूष गोयल, ये शेरपा चुने गए हैं, है ना। चलो, दसवीं वार्षिक विश्व सहकारी निगरानी रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की शीर्ष 300 सहकारी समितियों में किस कंपनी को नंबर वन सहकारी स्थान दिया गया? दोस्तों लास्ट तक बने रहिएगा क्योंकि आज इतनी खबरें हैं दो दिन के गैप के बाद कि समझ लो कि 50 खबरें हैं मेरे पास आज, 50। दसवीं विश्व सहकारी निगरानी रिपोर्ट के अनुसार दुनिया के शीर्ष 300 सहकारी समितियों में किस नंबर को नंबर वन सहकारी स्थान दिया गया है? दस दोस्तों 300 कोऑपरेटिव कंपनियां हैं दुनिया भर में, जिसमें से नंबर वन कोऑपरेटिव किसे चुना गया है? और ये कोऑपरेटिव का जो इस समय जो है पूरी दुनिया में हम राज कर रहे हैं, डेयरी प्रोसेसिंग में, चाहे आपका फर्टिलाइजर्स में, तो ये कोऑपरेटिव मिनिस्ट्री ही बना दी गई है, जिसके मिनिस्टर बनाए गए जुलाई में अमित शाह जी। एक मिनिस्ट्री ही बना दी गई, गांधीनगर से आते हैं और सहकारिता के लिए गुजरात और महाराष्ट्र जाना जाता है। कोऑपरेटिव बैंक सबसे ज्यादा वहां है, self help groups, cooperative channels, ये सब वहां पे है दोस्तों, बहुत ज्यादा। तो दोस्तों अगर देखा जाए कि नंबर वन कोऑपरेटिव कौन बना है तो इफ्को बनी है। कौन बनी है दोस्तों? इफ्को। इफ्को जो है, इफ्को चौक गुड़गांव में हम लोग देखते हैं, इफ्को मेट्रो स्टेशन भी देखते हैं ना, इफ्को टोक्यो जनरल इंश्योरेंस भी है, लेकिन इसका नाम क्या है? Indian farmers fertiliser cooperative limited, IFFCO, ठीक है। इफ्को नंबर वन कोऑपरेटिव बन गया, सबसे बड़ी बात यह है। और इससे भी बड़ी बात यह है कि ये नंबर वन पे रहा है तो दूसरे पे रहा है Gujarat cooperative milk marketing federation. अब आप सोच रहे हो कि सर ये Gujarat cooperative milk marketing federation किसको कहते हैं? तो गुजरात मार्केटिंग, ये भी याद रखो, Gujarat cooperative milk marketing federation Amul को कहते हैं, the taste of India. Anand milk union limited जिसके हेड हैं आर एस सोढ़ी, जिसके प्रथम अध्यक्ष थे वर्गीस कुरियन, जिन्हें भारत में वर्ल्ड जो है कि व्हाइट रिवॉल्यूशन का जनक कहा जाता है, श्वेत क्रांति का फादर कहा जाता है, जिनका बर्थडे आपका 26 नवंबर को था, राष्ट्रीय दुग्ध दिवस, नेशनल मिल्क डे मनाते हैं उस दिन। हम लोग आज डेयरी प्रोसेसिंग में नंबर वन है, तो ऐसे ही कोऑपरेटिव फेडरेशंस की वजह से हैं। तो दोस्तों अमूल दूसरे नंबर पे है। अमूल किस नंबर पे है? दूसरे नंबर पे है। और इफ्को किस नंबर पे है दोस्तों? इफ्को पहले नंबर पे है, ठीक है।
क्लियर है? Second position was also held by an Indian company. अगर देखिए इफ्को के लिए, तो इफ्को फार्मर्स के लिए फर्टिलाइजर बनाता है, उर्वरक बनाता है। दुनिया का पहला नैनो यूरिया किसने बनाया था दोस्तों? तो दुनिया का पहला नैनो यूरिया इफ्को ने ही बनाया था। दुनिया का पहला जो है नैनो जो है वो किसने बनाया था? वो इफ्को ने ही बनाया था। ओके, क्लियर है दोस्तों? Unacademy ने देखो मुझे बोतल भेजा, इस पे Unacademy भी लिखा है, सिंबल भी बना दिया है, देख रहे हो। उनको लगता था कि इतना बड़ा बोतल Piyush Sir उससे पानी पीते हैं, तो उन्होंने छोटा बोतल भेज दिया। दोस्तों आ, आगे बढ़ते हैं। तो बहुत सारी बात कोऑपरेटिव सोसाइटीज पे हो गई दोस्तों। ऐसे ही कोऑपरेटिव बैंक होता है, गांव के 10 से 20 लोग मिलकर के एक समिति बना के, सोसाइटी बना के बैंकिंग शुरू कर देते हैं। वो प्राइमरी क्रेडिट सोसाइटी से कोऑपरेटिव बैंक शुरू हो जाता है। गांव के 10 से 20 लोग मिलकर जब रोजगार बिजनेस शुरू करते हैं तो वो सेल्फ हेल्प ग्रुप कहलाता है, स्वयं सहायता समूह कहलाता है। ठीक है <clears throat> दोस्तों, आइए अगले पॉइंट पे चलते हैं। अगला पॉइंट क्या कह रहा है कि what are the points that are correct with respect to the 11th edition of world migration report. Migration मतलब जो अपने देश को चले जाते हैं, अपने देश से दूसरे देश, और जाकर के वहां रोजी रोजगार करते हैं। तो global international migration increased 84 million, जो 84 मिलियन जो 1970 में माइग्रेशन थे, माइग्रेंट्स थे, अप्रवासी थे, वो 2020 में 281 मिलियन हो गए, यानी कि ये 50 साल बाद का डेटा लिया जा रहा है। भारत सबसे बड़ी इमिग्रेशन पॉपुलेशन है दोस्तों, दुनिया की सबसे बड़ी इमिग्रेशन पॉपुलेशन। भाई देखो, चाइना वालों को वहीं पे रोजगार मिल जाता है। हम लोग क्या क्या है, पढ़ेगा इंडिया तो बढ़ेगा अमेरिका, पढ़ेगा इंडिया तो बढ़ेगा सऊदीया, पढ़ेगा इंडिया तो बढ़ेगा दुबई, मस्कट, ये सब बढ़ेगा। तो दोस्तों जो है यहां पे अगर देखा जाए तो सबसे ज्यादा अगर कैश रिमिटेंस प्राप्त होता है तो वो भी भारत, भारतीय ही भेजते हैं। सबसे ज्यादा भारत से बाहर इंडियन रह रहे हैं तो सबसे ज्यादा भारत अपने देश स्वदेश में कैश रिमिटेंस कौन भेजता है, उसमें भी इंडियन ही नंबर वन पे आते हैं, है ना। तो दोस्तों ये इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ माइग्रेशन जो है, इसका हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड में है। ये यूनाइटेड नेशन की एक संस्था है जिसने इसका 11th edition migration report launch किया है। तो दोस्तों ये जो है सारे के सारे पॉइंट क्या है, सही है। सारे के सारे पॉइंट क्या है, सही है, बिल्कुल सही है। क्या बात, बहुत बढ़िया।
बिल्कुल सही बात है, सब सही है। रिमिटेंस लेकिन 83 बिलियन से बढ़ के हम लोग का 87 बिलियन हो गया था ना। ये रिपोर्ट जब अपना बनाए होंगे तो उस समय 83 बिलियन रहा होगा, लेकिन हम लोग का जो रिमिटेंस 87 बिलियन हो गया था, हम दुनिया में नंबर वन थे ना। तो दोस्तों यहाँ पे आइए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। According to the state finances, state finances एक स्टडी है, बजट आरबीआई की रिपोर्ट जो है, इसने जो है क्या कहा है कि भारत का जीडीपी डेप्ट टू जीडीपी रेशियो, डेप्ट टू जीडीपी रेशियो यानी कि राज्यों का जो संयुक्त ऋण है, जो राज्य लोन ले रहे हैं उनके जीडीपी के अनुपात में वो कितने परसेंट पर रहने की उम्मीद है, जो 20 परसेंट के लक्ष्य से अधिक हो गया है, जिसे कि 2023 तक प्राप्त करना था, 20 परसेंट का लक्ष्य प्राप्त करना था, लेकिन वो प्राप्त नहीं हो पाया। उससे ज्यादा जो है हमारा जो है डेप्थ हो चुका है, कर्ज हो चुका है। ठीक है, क्लियर है, समझ गए। 31 परसेंट हो गया, 20 परसेंट रहना चाहिए था। अच्छा, इससे एक बात मुझे याद आती है, जैसे कि जब भारत के कर्जे को बात की जाती है कि भारत के ऊपर इतना कर्ज है और उसको प्रति व्यक्ति जब डिवाइड किया जाता है तो उसमें जो है ये बोला जाता है कि भाई भारत में प्रति व्यक्ति इतने रुपए सबके ऊपर कर्ज है। तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि सब कर्ज अब तुम्हें चुकाना है। जैसे कि नेशनल इनकम जब भारत की निकाली जाती है कि भाई चलो टू ट्रिलियन हो गया, ढाई ट्रिलियन हो गया, तीन लाख करोड़ हो गया, थ्री ट्रिलियन हो गया, और फिर प्रति व्यक्ति आय उससे पॉपुलेशन डिवाइड करके निकाली जाती है कि एक लाख रुपए प्रति व्यक्ति आय है। तो इसका ये मतलब थोड़ी हो जाता है कि आपकी सबकी आय एक लाख रुपए हो गई। इसी तरीके से मोदी जी ने यह कहा था कि विदेश में इतना काला धन है कि अगर आप प्रति व्यक्ति उसको निकाले जाए, अगर उसको प्रति व्यक्ति में बांटा जाए तो पंद्रह पंद्रह लाख रुपए एक एक आदमी के हिस्से में आ जाएंगे, यानी प्रति व्यक्ति पंद्रह लाख रुपए विदेश में काला धन है। वो ये बताना चाह रहे थे। तो लोगों ने उसका क्या मतलब निकाला, अर्थ का अनर्थ, पंद्रह लाख रुपए हमारे अकाउंट में आएंगे, हमारे अकाउंट में आएंगे, हमारे अकाउंट में आएंगे। ऐसे ही उन्होंने ये कहा कि वही मनीष सिसोदिया कह रहे हैं कि जॉब देने वाले बनो, जॉब क्रिएटर बनो, तो सब लोग कह रहे हैं वाह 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 बहुत अच्छी बात। वही बात अगर मोदी जी ने एक आसान शब्दों में कह दी कि आ, क्या कह दिया उन्होंने? उन्होंने कह दिया कि आदमी कहीं स्वरोजगार अपना करता है तो उसको अपना बिजनेस खोलना चाहिए। एक साइकिल के पंचर बनाने की भी दुकान खोलो तो उससे तुम दो आदमी को रोजगार दोगे। तुम रोजगार जो खोज रहे थे, तुम स्वरोजगार करोगे तो तीन आदमी को रोजगार दोगे अगर चल निकला तो, दो लोगों को काम पे रखोगे अपने। तो उन्होंने पकौड़े का एग्जाम्पल ले लिया, तो अब पकौड़े तलने को बोल दिए, पकौड़े तलने को बोल दिए। तो इस तरीके से कभी मुहावरों का शाब्दिक अर्थ नहीं निकालना चाहिए। जैसे कि उनसे कभी किसी ने पूछा था कि आपका जो है गुजरात दंगे पे क्या रिएक्शन है, तो उन्होंने कहा कि देखिए हम मानव हैं, हमें बहुत दुख होता है ऐसी घटनाओं से। अगर आप कहीं गाड़ी से चल रहे हैं और अगर पिल्ला छोटा सा कुत्ते का अगर वो भी अगर गाड़ी के नीचे आ जाता है तो आपके दिल को ठेस पहुंचती है, बहुत दुख होता है पूरा रास्ते भर कि यार वो उसको हम लोग नहीं बचा पाए, वो जो है ब्रेक लगाते लगाते वो कार के नीचे आ गया। तो हम मानव हैं तो दुख होता है। तो उन्होंने कहा अरे इन्होंने हमें पिल्ला कह दिया, पिल्ला कह दिया, पिल्ला कह दिया। तो आजकल के लोगों के अंदर सेंसिटिविटी खत्म हो गई मुहावरे के लेके और उदाहरण को लेके, इसलिए उदाहरण ही देना अब नेता लोग बंद कर दिए। मतलब मोदी जी का जो एक अंदाज था वही बेचारे एकदम शांत हो गए कि पता नहीं मेरी बात का क्या मतलब निकाला जाएगा। <clears throat> समझ रहे हो? चलो अब यहां पे अगले प्रश्न पे आते हैं, अगले प्रश्न पे आते हैं। ये हो गया था ना, बिल्कुल ये हो गया था। तो दोस्तों इस रिपोर्ट को प्रिपेयर किया गया था किसके गाइडेंस में? देव प्रसाद रथ के आ, आ, जी के गाइडेंस में, जो ऑफिसर इंचार्ज है department of economic and policy research के, department of economic and policy research पे दोस्तों हैं। ठीक है, बात समझ में आ गई दोस्तों। Which state received USD 135 million loans from International Bank for Reconstruction and Development to improve the operational efficiency and reliability of electricity supply? बिजली आपूर्ति की परिचालन क्षमता, दक्षता और विश्वसनीयता में सुधार के लिए किस राज्य को पुनर्निर्माण और विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय बैंक से 135 मिलियन डॉलर का ऋण प्राप्त हुआ? दोस्तों ये जो ये जो है <laughs> ये तुमको टफ लग रहा होगा, लेकिन ये आईबीआरडी है, आईबीआरडी है ना, ये वर्ल्ड बैंक का ही नाम है।
ये वर्ल्ड बैंक ग्रुप में पांच कंपनियां हैं, जिसमें कि पहली होती है IBRD, International Bank for Reconstruction and Development, जो कि इसकी जो है ऑफिशियल नेम है, जो लोन वोन देती है प्रोजेक्ट्स के लिए। दूसरा है आईडीए, जो सॉफ्ट लोन देती है गरीबों के लिए। उसके बाद तीसरा इसकी इन्वेस्टमेंट शाखा है जिसका नाम है आईएफसी, जिसने 250 मिलियन डॉलर का लोन दिया है ग्रीन हाउसिंग फाइनेंस के लिए एचडीएफसी में, और शायद फेडरल बैंक में भी हिस्सेदारी इसने ली है इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन ने। उसके बाद दोस्तों, यार ये क्या भाई सब जाओ यार, कहाँ गया सब, तो और मुझे परेशान कर रहे हैं। चौथा दोस्तों जो है आपका है MIGA, multilateral investment guarantee agency, multilateral बहुपक्षीय इन्वेस्टमेंट की गारंटी, बीच मीडिएटर। पांचवा international centre for settlement of investment disputes, जैसे India green guarantee World Bank में जो है यूके ने ले लिया। भारत और पाकिस्तान के बीच में जल विवाद जो है, पानी विवाद जो है, उसमें वर्ल्ड बैंक की गारंटी है। तो दोस्तों ऐसे जो है ये पांच संस्थाएं हैं। वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर अगर वॉशिंगटन में है तो इनका भी वॉशिंगटन में होगा। World bank Bretton Wood summit से नाइनटीन ब्रिटन वुड समिट से 1944 में आया। आईएमएफ भी आया दोस्तों 1945 में ब्रिटन वुड समिट से ही। ये उसकी सिस्टर कंसर्न है, तो उसकी मौसी है, मतलब बहन है। वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ, इनका भी हेडक्वार्टर वहीं पर है दोस्तों। कहाँ पे है? वॉशिंगटन डीसी में। तो आईबीआरडी से 135 मिलियन का लोन मिला है किस राज्य को इलेक्ट्रिसिटी इंप्रूव करने के लिए? तो दोस्तों वेस्ट बंगाल की ममता बनर्जी जी को मिला है। ठीक है, क्लियर है, समझ गए? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। तो ये ममता बनर्जी जी है दोस्तों जो वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर है। इन्हें स्कॉच अवार्ड भी मिला है। ये फोर्ब्स की हंड्रेड पावरफुल इन्फ्लुएंशियल लोगों में मोदी जी और आदार पूनावाला के साथ शामिल भी हुई थी, है ना। तो भाई ममता बनर्जी जी बहुत अच्छा काम करती हैं और अपने गढ़ में इनकी बहुत तगड़ी पकड़ है, कोई इनको जो है वहां से हिला नहीं पाता है। दोस्तों किस बैंक ने इंडिया इंटरनेशनल एक्सचेंज और लग्जमबर्ग स्टॉक एक्सचेंज में साढ़े छह सौ मिलियन अमेरिकी डॉलर के ग्रीन बॉन्ड को लिस्टेड किया है? दोस्तों ग्रीन बॉन्ड क्या होता है? जो इन्वायरमेंट फ्रेंडली कंपनियों में इन्वेस्ट किया जाता है, इस पैसे से इन्वायरमेंट फ्रेंडली कंपनियों में निवेश किया जाता है, इन्वायरमेंट फ्रेंडली काम किए जाते हैं। दोस्तों इंडिया आईएनएक्स जो है ये बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने शुरू किया था दोस्तों, इंटरनेशनल एक्सचेंज है जिसे गिफ्ट सिटी में शुरू किया गया था। गिफ्ट सिटी जो गांधीनगर में है, Gujarat international financial tech city. इसने बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने आईएनएक्स शुरू किया था, एक इंटरनेशनल एक्सचेंज, भारत का पहला इंटरनेशनल एक्सचेंज। और ये स्पेशल इकोनॉमिक जोन भी है जहां इंटरनेशनल कंपनियां और इंटरनेशनल निवेश ये सब आते भी हैं।
और दोस्तों साथ में लग्जमबर्ग स्टॉक एक्सचेंज, लग्जमबर्ग जो है एक पहला देश था दुनिया का जिसने अपने पूरे पब्लिक ट्रांसपोर्ट को पूरी तरीके से फ्री कर दिया। लग्जमबर्ग की कैपिटल लग्जमबर्ग सिटी है, एक ऐसा देश है ये। तो दोस्तों यहाँ पे जो है ग्रीन बॉन्ड जो है वो sbi ने जो है लॉन्च किया है। तो sbi ने इसके पहले भी गिफ्ट सिटी में सबसे पहला ग्रीन बॉन्ड किसने लॉन्च किया था, तो वो sbi ने ही किया था। पहला नॉन लिबोर लोन किसने इंडियन ऑयल को दिया था? Non LIBOR loan Indian Oil Corporation को दिया गया था, वो भी sbi ने दिया, क्योंकि लिबोर को तो बंद करने को कह दिया है आरबीआई ने कि लिबोर पे अब कोई लोन नहीं दिया जाएगा, लंदन इंटरबैंक ऑफर रेट पे कोई, इस बेंचमार्क पे कोई भी लोन मत देना। तो नॉन लिबोर लोन दिया था दोस्तों sbi ने ही दिया था, है ना। sbi आजकल को लेंडिंग मॉडल में बहुत सारे एनबीएफसीज के साथ टाई अप भी कर रहा है, बहुत सारे एनबीएफसीज के साथ, क्योंकि आरबीआई ने कहा है कि बैंकों को एमएसएमई को लोन देने के लिए को लेंडिंग मॉडल को अपनाना चाहिए और बैंकों को एनबीएफसी के साथ क्या करना चाहिए, टाई अप भी करना चाहिए। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए बहुत बढ़िया। दोस्तों किस बैंक ने अपने डेबिट कार्ड पर ईएमआई सेवाओं को इनेबल करने के लिए वर्ल्ड लाइन के साथ टाई अप किया? ईएमआई का फुल फॉर्म दोस्तों इक्वल मंथली इंस्टॉलमेंट नहीं होता, इजी मंथली इंस्टॉलमेंट भी नहीं होता, इक्वेटेड मंथली इंस्टॉलमेंट होता है। ठीक है, इक्वेटेड मंथली इंस्टॉलमेंट होता है। जैसे कि नेशनल ऑटोमेटेड क्लियरिंग हाउस होता है नाच का फुल फॉर्म, जैसे कि एटीएम का full form automated teller machine होता है, ऑटोमेटिक नहीं होता, वैसे यहां भी इक्वेटेड होता है। ठीक है, क्लियर है। देखिए SBI सीपीसीएल के साथ टाई अप किया, अदानी के साथ टाई अप किया, जमशेदपुर फुटबॉल क्लब, नेवी के साथ भी तो नव ई कार्ड जो है लॉन्च किया था, है ना। sbi ने बहुत कुछ किया। चलिए वर्ल्ड लाइन के साथ टाई अप किसने किया है दोस्तों? तो ये कोटक महिंद्रा बैंक ने किया। किसने किया है? कोटक महिंद्रा बैंक, जो दोस्तों उदय कोटक इसके हेड है। उदय कोटक अभी आईएलएनएफएस के भी हेड है और एशिया के सबसे बड़े बैंकर है, सबसे अमीर बैंकर है। ओके, क्लियर है? ओके चलो तो दोस्तों जो है देखिए यहां पे इक्वेटेड मंथली इंस्टॉलमेंट लिखा भी हुआ। वर्ल्ड लाइन की बात करें दोस्तों तो बेजोन्स फ्रांस इसका हेडक्वार्टर है वर्ल्ड लाइन, और गिल्स गार्पिएंट गार्पिनेट इसके जो है हेड है। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। दोस्तों किस मंत्रालय ने फिनटेक में तीन साल के लिए 6000 व्यक्तियों को ट्रेंड करने के लिए, प्रशिक्षित करने के लिए एक एमओयू पर पेटीएम के साथ जो है टाई अप किया है? 6000 लोगों को पेटीएम जो है ट्रेंड करेगा दोस्तों, पेटीएम ट्रेंड करेगा। फिनटेक इंडस्ट्री मतलब होता है जो कि जैसे एडटेक है Unacademy, टेक्नोलॉजी के थ्रू आप एजुकेशन ले रहे हैं, बाईजूस, वैसे ही फिनटेक कंपनियां होती हैं जिससे ऑनलाइन आप आ, लोन ले रहे हैं, बजाज फिनसर्व हो गया है ना, इंडिया बुल्स धनी हो गया, ऐसी बहुत सारी ऑनलाइन कंपनियां, इंडीफाई हो गया, जो आपको लोन दे रही हैं। ठीक है, क्लियर है। तो फिनटेक इंडस्ट्रीज को ट्रेंड करने के लिए दोस्तों यहाँ पे जब ट्रेनिंग की बात होगी तो स्किल की बात होगी, और स्किल की बात होगी तो स्किल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री के अंतर्गत है। एनआईएसीएल में ये देखा गया कि कौन सा दिन कौन सा मिनिस्ट्री बना रहा है, कौन सी योजना किस मिनिस्ट्री ने शुरू की है। तो इस बार ये नया क्वेश्चन देखा गया, जैसे कि एनआईसीएल में ये क्वेश्चन आया था कि संविधान दिवस किस मिनिस्ट्री के द्वारा शुरू किया गया था। अब हम और आप अगर इस क्वेश्चन को नहीं पढ़े हैं तो हम लोग 100% लॉ एंड जस्टिस मिनिस्ट्री टिक करेंगे, और जबकि सही आंसर है social justice. Law and justice नहीं, सोशल जस्टिस ने संविधान दिवस को मनाना शुरू किया था। उसने अनाउंस किया था कि 26 नवंबर को हर साल कॉन्स्टिट्यूशन डे मनाया जाएगा, जिस दिन दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन में संविधान बनके तैयार हुआ था। सोचिए सोचिए, तो इसलिए इस बार मिनिस्ट्री हम लोग जो सोचते थे कि अभी ये तो फालतू क्वेश्चन है, वही दो दो क्वेश्चन आ गए और उससे ज्यादा ही आए होंगे, कम नहीं आए होंगे। जैसे कि एनआईएसीएल में ये चीज आया, मैं आप लोगों को एक ट्रिक बताता हूं कि जब हमेशा बताता हूं छत्तीसगढ़ के नेशनल पार्क में जब पढ़ाता हूं तो कि गुरु घासीदास इंद्रावती को चैटिंग करते देख एंगर हो गए। गुरु घासीदास नेशनल पार्क हो गया, इंद्रावती नेशनल पार्क हो गया, चैटिंग से छत्तीसगढ़ हो गया, और एंगर से कैंगर वैली, कांगेर घाटी जो कहना है वो हो गया। दोस्तों एक पेपर में कभी दो राज्यों के नेशनल पार्क नहीं पूछे गए, मतलब दो नेशनल पार्क नहीं पूछे जाते, दो नेशनल पार्क पूछे गए। दो नेशनल पार्क तो पूछे ही गए, दोनों छत्तीसगढ़ के पूछे गए। इंद्रावती नेशनल पार्क भी पूछा गया और गुरु घासीदास नेशनल पार्क भी पूछा गया। अब जो एक गुरु, मान लो कोई डाउट तुक्का मार रहा है, गुरु घासीदास नेशनल पार्क जो है छत्तीसगढ़ में है, तो अब वो सोचेगा यार इंद्रावती कहीं और होगा यार, अगर उसको ये भी याद है तो, क्योंकि यार छत्तीसगढ़ का दो थोड़ी पूछेगा। लेकिन भाई ऐसा क्वेश्चन भी आया एनआईएसीएल में, जो अभी संडे को एग्जाम हुआ था, समझ गए।
तो दोस्तों जो है कि पेपर तो बहुत मस्त आया था, इतना मस्त मस्त पेपर आया था कि उसके क्वेश्चन कभी डिस्कस करूंगा मैं। आज जो है मैं डिस्कस करूंगा इसको साढ़े आठ बजे वाले सेशन में। साढ़े आठ बजे सेशन होगा ऐप पर, जिसमें हम लोग best 206 month current affair कर रहे हैं, उसमें हम लोग आ, इसके क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। 70 से 80 परसेंट जो हम लोग रोज रिपीट करते थे बातें, उन्हीं में से क्वेश्चन आया। जैसे कि Canada William Shatner Blue Origin से 90 साल की उम्र के सबसे अधिक व्यक्ति गए। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस दोस्तों जो हम लोग बार बार रिपीट करते थे, बार बार इरिटेट करता था मैं आप लोगों को, उन क्वेश्चंस की ही भरमार थी उसको एग्जाम में। दोस्तों किस बैंक ने ट्रैक्टर और कृषि उपकरणों की खरीद के लिए किसानों को को लेंडिंग, देखो को लेंडिंग मैं बात कर रहा हूं कि बैंक और एनबीएफसी को को लेंडिंग के लिए आरबीआई ने कहा है कि आप लोग एनबीएफसी की मदद कीजिए, क्योंकि 2018-19 में जो क्राइसिस आई थी वो इसीलिए आई थी कि 12 बैंकों पे पीसीए लगा दिया गया, एनबीएफसी को फंड मिलना बंद हो गया, आईएलएनएफएस जैसी एनबीएफसी बैठ गई। ये एनबीएफसी की वजह से बहुत सारे प्रोजेक्ट्स भारत में प्रोजेक्ट जो है रियल एस्टेट्स के रुक गए, इंफ्रास्ट्रक्चर के रुक गए, इंडस्ट्रीज को पैसे नहीं मिले, जीडीपी बैठ गई। तो दोस्तों ये पूरा मनी का फ्लो है जो मेंटेन रहना चाहिए। तो एमएसएमई को लोन देने के लिए एनबीएफसी और बैंकों के बीच में टाई अप हो जाए कि किसी भी चीज की कमी एमएसएमई को ना पड़े, ठीक है। तो दोस्तों यहां पे अब देखिए एग्रीकल्चर सेक्टर में ट्रैक्टर खरीदना है, फार्म्स जो है इक्विपमेंट्स खरीदने हैं फार्मर्स को, तो इसके लिए अदानी कैपिटल प्राइवेट लिमिटेड के साथ किस बैंक का टाई अप हुआ है? अदानी के साथ दोस्तों स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का टाई अप हुआ है। अदानी आपका गंगा एक्सप्रेस वे भी बना रहे हैं। और भाई साहब ये मैंने आप लोगों को कहा है ना कि बहुत जल्दी ये परमानेंटली मुकेश अंबानी को हमेशा के लिए पीछे कर देंगे। बहुत जल्दी ये मुकेश अंबानी को पीछे करके एशिया के सबसे अमीर आदमी हमेशा के लिए बन जाएंगे, ठीक है, क्लियर है, बहुत बढ़िया। तो दोस्तों ये बात याद रखिएगा, ठीक है। देखिए the co lending is a part of priority sector lending. Priority sector lending क्या है कि आपको बड़े बैंक है तो 40% आपको प्रायोरिटी सेक्टर को देना ही होगा, और अगर आप स्मॉल फाइनेंस बैंक हैं, रीजनल रूरल बैंक हैं और कोऑपरेटिव बैंक हैं तो आपको 75% देना ही होगा प्रायोरिटी सेक्टर को, गरीब लोगों को जिनको जरूरत है उन लोगों को। इस 40% में भी 18% आपको जो है एग्रीकल्चर सेक्टर में देना ही होता है। मतलब ये नहीं कि होम लोन दे के पूरा कर लो, एमएसएमई को लोन दे के पूरा कर लो।
एक्सपोर्ट फाइव एक्सपोर्टर्स को देके पूरा कर लो, नहीं अट्ठारह परसेंट एग्रीकल्चर। इस अट्ठारह परसेंट में भी जमींदारों को देने लगोगे तो इस अट्ठारह परसेंट में भी दोस्तों जो है आपका दस परसेंट जो है स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स को देना होता है। और दोस्तों बारह परसेंट इस चालीस परसेंट में बारह परसेंट जो है वो वीकर सेक्शन को देना होता है, ठीक है। और करीब एमएसएमई में भी बड़े वाले को दे दोगे तो साढ़े सात परसेंट माइक्रो को देना पड़ता है, यानी कि छोटे दुकानदारों को, छोटे व्यापार करने वाले को। दोस्तों ये पहले आठ परसेंट था, ये पहले आठ परसेंट था जो बढ़ा के दस परसेंट कर दिया गया। ये पहले दस परसेंट था जो बढ़ा के बारह परसेंट कर दिया गया। यहां भी मैं आप लोगों को अपडेट कर दे रहा हूं, इस अपडेशन को ले लीजिए आप लोग, बहुत काम आने वाला है। अब ये नहीं है, अब ये नहीं है, अब ये है, अब ये है, ठीक है। पहले कोऑपरेटिव बैंक का भी पीएसएल टारगेट चालीस परसेंट ही था, जैसे कि यूनिवर्सल बैंक्स कॉमर्शियल बैंकों का। लेकिन जब कोऑपरेटिव बैंक में पीएमसी घोटाला हुआ तो इसको बोला गया तुम गांव के ही लोगों को लोन दो, तुम बहुत लोन दे रहे हो एचडीआईएल को पैंसठ सौ करोड़ का, ठीक है। क्लियर है? कुछ आप लोगों का पॉइंट अपडेट हुआ कि नहीं, पॉइंट अपडेट हुआ कि नहीं ये बताइए। एनएआरसीएल के हेड नए बन गए हैं प्रदीप शाह, बिल्कुल सही बात आपने कहा अनुराग जी, बिल्कुल सही कहा है। शाह लोगों का ही इसमें जलवा है, मिनेश शाह, नीलेश शाह, जय शाह, अमित शाह, हम लोग तो यही लोगों को पढ़ रहे हैं, प्रदीप शाह भी आ गए। तो दोस्तों उस बैंक का नाम बताइए जिसने महिलाओं के लिए वित्तीय योजना और निवेश प्रदान करने के लिए एक सेविंग बैंक प्रोडक्ट महिला मित्र प्लस लॉन्च किया है। तो महिला मित्र प्लस दोस्तों किसने लॉन्च किया है? महिला मित्र प्लस दोस्तों ये किसने लॉन्च किया है? फेडरल बैंक ने लॉन्च किया है Mahila Mitra plus saving bank account, ठीक है। केवल महिलाओं के लिए जो दोस्तों ये अकाउंट होगा, ठीक है। फेडरल बैंक की बात करें तो श्याम श्रीनिवासन दोस्तों इसके सीईओ एमडी हैं, जिसे कि दोस्तों जो है बैंकर ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला था, बैंकर ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला था। इसी फेडरल बैंक में दोस्तों आईएफसी ने भी पैसा लगाया था, 3.99% या 4.99% ऐसे ही लगाया था। अलुवा कोची केरल में इसका हेडक्वार्टर है। Your perfect banking partner Federal Bank की क्या है टैगलाइन है। वर्ल्ड बैंक की निवेश शाखा आईएफसी ने इसमें निवेश किया है दोस्तों, निवेश शाखा ही है वर्ल्ड बैंक की वो, तो उसने निवेश किया है।
फेड फर्स्ट फेडी, बिल्कुल सही बात है। सिग्नेट कार्ड फेडरल बैंक ने शुरू किया, बहुत बढ़िया। दोस्तों OECD, organisation for economic cooperation and development, इसने भारत की जीडीपी ग्रोथ का क्या अनुमान लगाया? दोस्तों ओईसीडी का हेडक्वार्टर पेरिस में है, ठीक है। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी का हेडक्वार्टर पेरिस में है, यूनेस्को का हेडक्वार्टर पेरिस में है। और दोस्तों फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स जो ग्रे लिस्ट ब्लैक लिस्ट करता है टेरर फंडिंग करने वालों को, मनी लॉन्ड्रिंग करने वाले देशों को, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का भी हेडक्वार्टर पेरिस में है। ये क्वेश्चन संडे को पूछा कि एफएटीएफ का हेडक्वार्टर कहाँ है, एफएटीएफ का हेडक्वार्टर कहाँ है। तो दोस्तों यहाँ पे ओईसीडी ने जो है भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट का अनुमान 9.4% लगाया। क्या लगाया है? 9.4% लगाया है, ठीक है। 9.7% इसके पहले ये कह रहा था, ठीक है। ओईसीडी में 38 मेंबर हैं दोस्तों। कितने मेंबर हैं? 38 मेंबर हैं यहां पर, याद रखिएगा ओईसीडी में, ठीक है। मेंबर आजकल ऑर्गेनाइजेशंस की पूछता है कि किस ऑर्गेनाइजेशन में कितने मेंबर हैं, ये क्वेश्चन आजकल बहुत पूछ रहा है। तो हेडक्वार्टर और मेंबर्स, ये दो चीज तो हमें याद रखना होगा, ठीक है। क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया। तो पहले 9.9% बोले थे, फिर उसके बाद 9.7 किए और अब 9.4 कर दिया है इन्होंने। ओके चलिए, standard and poor global rating ने अनुमान लगाया है वित्त वर्ष अगले के लिए यानी 2022 के लिए कि कितना जो है भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट रहेगी, और इन्होंने अपरिवर्तित रखा है यानी कि कुछ भी चेंज नहीं किया है, यानी साढ़े नौ परसेंट। साढ़े नौ परसेंट आपका आरबीआई ने भी कहा है दोस्तों, क्रिसिल ने भी कहा है, शायद आईएमएफ ने भी 9.5% कहा है। तो 9% तो बहुत सारी मेन ऑर्गेनाइजेशंस ने 9.5% ही कहा है, ठीक है। स्टैंडर्ड एंड पुअर के जो हेड हैं वो जॉन बेरिसफोर्ड हैं, न्यूयॉर्क हेडक्वार्टर है दोस्तों, ठीक है। क्लियर है? चलिए इसके बाद इन्होंने जो कहा है वो ये कहा है कि 2023 में 7.8% की ग्रोथ रहेगी, ठीक है। यार ये हिंदी ट्रांसलेट करने में ये जो है 2012 या 2013 हो जाता है, ये भावनाओं को तुम लोग समझ लेना कि 2022 और 2023 है ना, 2012-13 की तो बात होगी नहीं, ठीक है। चल, वर्ल्ड एथलेटिक्स ने वीमेन ऑफ द ईयर किसको दिया है? वर्ल्ड एथलेटिक्स की वीमेन ऑफ द ईयर कौन बनी है दोस्तों? ठीक है, कौन बनी है?
तो अंजू बॉबी जॉर्ज, अंजू बॉबी जॉर्ज दोस्तों वर्ल्ड एथलेटिक्स की वीमेन ऑफ द ईयर बनी है, ठीक है, याद रखिएगा। फॉर्मर पूर्व long jump legend, long jump लंबी कूद लेजेंड है इंडिया की अंजू बॉबी जॉर्ज, इन्होंने women of the year award जीता है दोस्तों, ठीक है, क्लियर है। World athletics of the year, world athletics of the year ये अवार्ड किसने जीता है दोस्तों? तो ये ओलंपिक की चैंपियन एलेन थॉमसन हेरा ने जीता है जो जमैका की हैं, और कर्स्टन वारहोम जो नॉर्वे के हैं उन्होंने जीता है। दोस्तों Jane Perry Durand world athletics photograph of the year किसने जीता है? तो रियान पिर्स के फोटोग्राफ को जो वीमेन्स हाई जंप में वो जो क्वालिफाई की थी टोक्यो ओलंपिक में, उस फोटोग्राफ को फोटोग्राफ ऑफ द ईयर चुना गया है, फोटोग्राफ ऑफ द ईयर चुना गया। दोस्तों ITDC Indian tour, India tourism development corporation, ITDC के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? इंडियन टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन। दोस्तों आईटीडीसी का हेड किसे बनाया गया है? ये इस समय नेशनल news भी है, इसलिए पूछा जा सकता है एग्जाम में, क्योंकि ये जो हेड बनाया गया है ये संबित पात्रा जो न्यूज चैनल में प्रवक्ता आते हैं उनको बनाया गया है, ठीक है, इनको बनाया गया। अब दोस्तों कन्हैया कुमार जो कि वो भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशाअल्लाह वाला जो नारा लग रहा था, इनकी अध्यक्षता में ये जेएनयू के अध्यक्ष थे, फिर ये कम्युनिस्ट में गए, अब आजकल कांग्रेस के, कांग्रेस अपने नेताओं पे भरोसा नहीं करी, बाहर वालों पे ज्यादा कर रही है। <clears throat> ये जो है दोस्तों जो है बेगूसराय से इन्हें गिरिराज सिंह जी ने हराया था। गिरिराज सिंह जी इस समय कौन से मंत्री हैं? कन्हैया कुमार इनके साथ एजेंडा आज तक पे बैठे थे, बदतमीजी करने लगे कन्हैया कुमार। मतलब एक होता है ना कि एक बार एक बार आप बोलेंगे, एक बार हम बोलेंगे, एक बार आप बोलेंगे, तो पहले तो वो बोल लिया, फिर जब वो बोलने लगे तो उनको बीच बीच में बीच बीच में टोंग कसने लगा, टोंग कसने लगा, मतलब जैसे कि एक उद्दंड छात्र नेता होता है किसी कॉलेज का, वैसा ही बिहेवियर उनका आज तक एजेंडा आज तक पे था। मतलब आगे अब किसी भी बड़े इवेंट में उनके साथ कोई डिबेट करेगा ही नहीं कन्हैया कुमार जी के साथ। अब उन्होंने कहा कि आपकी क्वालिफिकेशन क्या है जो आपको आईटीडीसी का हेड बना दिया गया, आपके अंदर कौन सा सुरखाब का पर लगा, ये है वो है। फिर भाई साहब शंकर सिंह बा, बाघेला आईटीडीसी के हेड थे, तो इन्होंने जो है बोला कि शंकर सिंह बाघेला, क्योंकि वो कांग्रेस के थे और कन्हैया कुमार भी कांग्रेस के, तो उन्होंने बोला शंकर सिंह बाघेला आईटीडीसी के हेड थे, उनसे ज्यादा क्वालिफाइड हूं मैं।
और फिर इन्होंने क्या बताया, जो हम पूरे भारतीयों के लिए एक गर्व का विषय है कि यूपीएससी में नाइनटीन्थ रैंक इस बंदे की है। इन्होंने बोला कि मुझे तुम हल्के फुल्के जो है कि वो मत लेना कि मैं ये मैं डॉक्टर संबित पात्रा हूं तो मैं जो है ऐसे मेडिकल एग्जामिनेशन दे करके आया हूं, क्वालिफाई करके आया हूं, तब डॉक्टर बना हूं, ठीक है, जहां पे गिनती के डॉक्टर जो क्वालिफाई करते हैं, और मैं यूपीएससी में नाइनटीन्थ रैंक लाया हूं, जबकि मनमोहन सिंह की सरकार थी, जब कांग्रेस की सरकार थी, कोई भाजपा ने मुझे नहीं आईएएस में नाइनटीन्थ रैंक दिला दी थी। और जो हमारे पैसे पे पलते हैं थीसिस करने वाले, हमारे टैक्स के पैसे पे, इनकम टैक्स पे एजुकेशन सेस लगता है, उस पे जेएनयू में जो है रिसर्च करते हैं, पूरा जीवन बिता दिए, खाली छात्र संघ अध्यक्ष बने रहने के लिए फर्जी पढ़ाई करते रहे, वो हमसे पूछेंगे मेरी क्वालिफिकेशन क्या है? तो भाई साहब जो धोया है ना फिर संबित पात्रा ने कि भाई साहब कन्हैया कुमार जैसे बेहया लोगों को तो उससे उसका कोई असर नहीं होगा, क्योंकि वो लोग तो पहले ही जूता लात खा चुके हैं, जेल जा चुके हैं देशद्रोह में, तो उनका तो कोई उनके ऊपर असर होने वाला नहीं है। तो खैर ऐसे लोगों की बात भी क्या की जाए जो भारत के टुकड़े करवा रहे हैं, ऐसे लोगों की क्या बात की जाए। तो दोस्तों 1966 में अब वो बरसी किसकी थी जो संसद पे हमला किया था, उसकी बरसी पे इवेंट ऑर्गेनाइज किया था जेएनयू में ये कन्हैया कुमार ने, जिसने आतंकवादी हमला किया था। अफजल हम शर्मिंदा हैं, तेरे कातिल जिंदा हैं। तेरे कातिल मतलब इंडियन गवर्नमेंट, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, जिसने जो है सुप्रीम कोर्ट, जिसने उन्हें फांसी की सजा दी थी, तो वो नारा लगा, अफजल हम शर्मिंदा है, तेरे कातिल जिंदा है। वाह, तो मार दोगे तुम कातिल को, वाह। तो दोस्तों हेडक्वार्टर जो है न्यू दिल्ली है आईटीडीसी का, जिसके हेड संबित पात्रा बने। खैर आगे चलते हैं दोस्तों, गोल्गी बोटे तालोम रुकबो की जयंती को चिन्हित करने के लिए 1 दिसंबर को किस राज्य ने स्वदेशी आस्था दिवस मनाया है? Which state celebrated Indigenous Faith Day on 1st December to mark the birth anniversary of Golgi Bote Telom Rukbo? तो दोस्तों ये अरुणाचल प्रदेश में 1 दिसंबर को मनाया गया। 1 दिसंबर को दोस्तों नागालैंड ने भी अपना स्टेटहुड डे मनाया था। नागालैंड ने भी दोस्तों अपना स्टेटहुड डे मनाया था, ठीक है, याद रखेंगे। 1 दिसंबर को हम लोग एड्स डे भी मनाते हैं, एड्स डे भी मनाते हैं दोस्तों। स्वदेशी आस्था दिवस कौन मना रहा है? अरुणाचल प्रदेश ने राज्य के आदिवासी समुदायों की स्वदेशी आस्था और पारंपरिक प्रथाओं को संरक्षित और बढ़ावा देने के लिए 1 दिसंबर को स्वदेशी आस्था दिवस के रूप में मनाया। ऐसे ही हम लोगों ने 15 नवंबर को जनजाति गौरव दिवस मनाया पहली बार। 16 नवंबर को हम लोगों ने पहला ऑडिट दिवस मनाया, ठीक है। 1 दिसंबर को गोल्गी बोटे तालोम रुकबो की जयंती है।
जिन्हें स्वदेशी धर्म का पिता कहा जाता है। 2013 से ये मनाया जा रहा है। दोस्तों एलेक्सिया पुटेलस जिन्होंने महिला बैलन डी'ओर पुरस्कार 2021 जीता, वह किस देश से संबंधित है? एलेक्सिया पुलेटस इन्होंने महिलाओं में बैलन डी'ओर अवार्ड जीता है और सातवीं बार जो है दोस्तों सेवेंथ टाइम जो है आपके लियोन मेसी ने जो है ये अवार्ड जीता है ना, लियोन मेसी ने ये अवार्ड जीता है पुरुषों में, पुरुषों में जीता है। तो एलेक्सिया जो पुलेटस है दोस्तों वो कहाँ की है? स्पेन की है। स्पेन की मैड्रिड में ही United Nation World Tourism Organization का हेडक्वार्टर है, जिसने मेघालय के कोंगथोंग विलेज को और मध्य प्रदेश के लटपुरा विलेज को और तेलंगाना के जो है आ, कौन सा विलेज था, पोचमपल्ली विलेज को, इन तीनों को बेस्ट टूरिस्ट विलेज का अवार्ड दिया है, बेस्ट टूरिस्ट विलेज का अवार्ड दिया, ठीक है। स्पेन की कैपिटल मैड्रिड है दोस्तों, जहां पे इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में ज्योति वर्मा जी को फ्लूट द बांसुरी मूवी के लिए बेस्ट म्यूजिक डायरेक्टर का अवार्ड भी मिला था, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए बहुत बढ़िया। मेसी इस बार भी जीते हैं, ठीक है, मेसी इस बार भी जीते हैं, ओके क्लियर है, बहुत बढ़िया। स्पेनिश फुटबॉलर है एलेक्सिया पुलेटस, इन्हें बैलन डी'ओर अवार्ड मिला है फीमेल्स में। बार्सिलोना के जो है मिडफील्डर एलेक्सिया पुटेल जो है ये थर्ड फीमेल प्लेयर हैं जो है ये बार्सिलोना की, जिन्हें ये अवार्ड मिला है। अर्जेंटीना के लियोन मेसी को दोस्तों जो है बैलन डी'ओर अवार्ड मिला है सेवेंथ टाइम पे। नाइनटीन्थ ईयर जो है पेड्री ऑफ बार्सिलोना, इन्हें कोपा ट्रॉफी मिला है बेस्ट प्लेयर अंडर 21 एज के लिए, अंडर 21 एज में इन्हें मिला है, ठीक है, क्लियर है। चलिए अलीपुर जूलॉजिकल गार्डन जो हाल ही में चर्चा में था वह किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? अलीपुर जूलॉजिकल गार्डन या चिड़ियाघर हम लोग आज कह सकते हैं, यह वेस्ट बंगाल में स्थित है, जहां पे जानवरों को गोद लेने की बात कही जा रही है कि जानवरों को गोद लिया जाए। कोलकाता में अलीपुर जूलॉजिकल गार्डन में उनके बारे में जन जागरूकता पैदा करने के लिए जानवरों को गोद लेने की शुरुआत की है। चिड़ियाघर में साल भर चिड़ियाघर में साल भर चलने वाली गोद लेने की प्रक्रिया चलन में थी। चिड़ियाघर के अधिकारियों के अनुसार एडॉप्ट करने की फीस कम कर दी गई है। लोगों को हिरण, बाघ, चिंपैंजी जैसे लोकप्रिय लोगों के अलावा कम लोकप्रिय पक्षियों और जानवरों को अपनाने के लिए भी प्रोत्साहित किया जा रहा है।
कोलकाता की बात करें तो 23 जनवरी को दोस्तों पराक्रम दिवस मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? पराक्रम दिवस मनाया जाता है। ओके भारत भूषण जी समझ गया मैं। सेंट्रल इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड दोस्तों जो कि इंडियन एयरलाइंस के बाद दूसरी सरकारी कंपनी है जिसे प्राइवेट किया जा रहा है, जिसकी 100% हिस्सेदारी बेची जा रही है, ये दूसरी कंपनी है। इसका विनिवेश दोस्तों, जब सरकारी कंपनी में से सरकार अपनी हिस्सेदारी शेयर बेचती है तो उसे विनिवेश कहते हैं। अक्सर आप डिसइन्वेस्टमेंट टारगेट पढ़ते होंगे बजट में, तो ये टर्म भी जानिएगा, ठीक है। डिसइन्वेस्टमेंट होना तय है। किस केंद्रीय मंत्रालय के तहत ये जो है ऑर्गेनाइजेशन आई थी? दोस्तों अभी मैं आप लोगों को बार बार रटवाता था कि ग्यारहवीं महारत्न कंपनी जो है, ग्यारहवीं महारत्न कंपनी जो है वो पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन बन गई है। ये क्वेश्चन अभी संडे को पूछ लिया, सेम यही क्वेश्चन संडे को पूछ लिया। तो जो चीज मैं आप लोगों को बार बार पिंच करके रटवा रहा हूं, जिसमें आप इरिटेट हो रही है तो आता है सर क्यों बार बार पढ़ा रहा, उसके आने की संभावना ज्यादा होती है, इसलिए मैं बार बार उसे रिपीट कर रहा हूं, बस ये याद याद रखिएगा। तो दोस्तों जो है ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है सेंट्रल इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड CEL, जिसका 100% हिस्सेदारी बेचा जा रहा है। दोस्तों cabinet committee on economic affairs empowered alternative mechanism has approved the highest price bid of Nandal Finance and Leasing. Nandal Finance and Leasing जो है दोस्तों इसको खरीद सकती है 100% इक्विटी शेयर। 210 करोड़ रुपए इसकी विनिंग बिड लगाई गई है, ठीक है, समझ गए। तो मंजूरी दे भी दी है सरकार ने। प्रोफेसर रकीबुल इस्लाम जिनका हाल ही में निधन हो गया, वह किस देश के विद्वान और सांस्कृतिक कार्यकर्ता थे? तो ये दोस्तों बांग्लादेश के जो है विद्वान और सांस्कृतिक कार्यकर्ता थे, है ना, जिनका सत्तासी वर्ष की आयु में निधन हो गया। भाषाविद ने उन्नीस सौ बावन में भाषा आंदोलन में सक्रिय रूप से भाग लिया। उन्हें 2018 में सरकार द्वारा प्रोफेसर बनाया गया। उन्हें स्वतंत्रता पुरस्कार, एक उसी पदक और बांग्ला साहित्य अकेडमी पुरस्कार भी मिला था। उन्हें अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। बांग्लादेश की कैपिटल है ढाका, टका इसकी करेंसी है। शेख हसीना इसकी जो है वो प्रधानमंत्री हैं और दोस्तों अब्दुल हमीद यहाँ के राष्ट्रपति हैं और इनके पिताजी शेख हसीना के अब बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान दोस्तों ये गांधी पीस प्राइज 2020 उन्हें दिया गया है। इस बार का गांधी पीस प्राइज 2020 दिया गया है, ठीक है। इंदिरा गांधी पीस प्राइज किसे दिया गया है?
दोस्तों which institution signed a 250 million loan, 250 million dollar loan with India to support the national industrial corridor development programme? तो दोस्तों national industrial corridor development programme के लिए 250 मिलियन डॉलर का लोन दोस्तों किसने दिया? एशियन डेवलपमेंट बैंक ने। दोस्तों ऐसा लोन कोई देता है तो हमें बहुत अच्छा लगता है, बताओ क्यों? कि 250 मिलियन ही दो ना, हम लोग को याद करने में तो आसानी रहे अमाउंट कि 250 मिलियन आईएफसी ने दिया, 250 मिलियन तुमने दे दिया, 250 मिलियन, 250 मिलियन, सबको ही 250 मिलियन दो, ठीक है। आज इंडिया और बांग्लादेश का फ्रेंडशिप डे है, क्या बात है। 6 दिसंबर, आज ही के दिन उन्नीस सौ बानवे में बाबरी ढांचा जो है ढहाया गया था और जिसका जो है बाद में यहाँ पे राम जन्मभूमि क्लेम करके सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया था रंजन गोगोई जी ने, और फिर वहाँ पे एक राम मंदिर बनाया जा रहा है सुप्रीम कोर्ट के आदेशानुसार। तो दोस्तों ये जो है एशियन डेवलपमेंट बैंक जिसकी 1966 में जो है स्थापना हुई थी, 68 कंट्रीज इसकी मेंबर है, मसत्सुगु असाकावा इसके हेड है और दोस्तों अशोक लवासा इसके उपाध्यक्ष है, अशोक लवासा इसके उपाध्यक्ष है, ठीक है, क्लियर है। तो आप देख सकते हैं नेशनल इंडस्ट्रियल कॉरिडोर जो प्रोग्राम है उसमें 11 इंडस्ट्रियल कॉरिडोर है, 11 इंडस्ट्रियल कॉरिडोर है। मैंने आप लोग को जब गति शक्ति मास्टर प्लान पढ़ाया था तो गति शक्ति मास्टर प्लान में मैंने आप लोगों को बताया था कि ये 100 लाख करोड़ की योजना है जिसमें 11 इंडस्ट्रियल कॉरिडोर्स को जो है क्या किया जाएगा, आपस में कनेक्ट किया जाएगा और दो डिफेंस कॉरिडोर को कनेक्ट किया जाएगा। दो डिफेंस कॉरिडोर कहाँ है? एक तो लख यूपी में है, छह शहरों में डिफेंस कॉरिडोर बन रहा है, और एक तमिलनाडु में डिफेंस कॉरिडोर बन रहा है, दो जगह, ठीक है। ये मैंने आप लोग को बताया था, ठीक है। इसमें देखिए छोटे छोटे सारे लिखे हैं, पीडीएफ दूंगा मैं GA by Piyush sir Telegram पे, वहां से इसको पढ़ लेना। Delhi Mumbai industrial corridor, Amritsar Kolkata industrial corridor, Chennai Bengaluru, Vizag Chennai east coast, Hyderabad Nagpur, Hyderabad Warangal, Hyderabad Bengaluru, Bengaluru Mumbai, ठीक है। क्या कुछ लिखा है, सीबीआईसी टू कोच्चि, दिल्ली नागपुर, ये सब जो है इंडस्ट्रियल कॉरिडोर है, ठीक है। इसमें मैं देख रहा हूँ चेन्नई कन्याकुमारी वाला नहीं लिखा है, या ये सी के आई सी वाला ही चेन्नई कन्याकुमारी इंडस्ट्रियल कॉरिडोर हो सकता है। तो चेन्नई कन्याकुमारी इंडस्ट्रियल कॉरिडोर इस ग्यारह इंडस्ट्रियल कॉरिडोर में नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। हो सकता है कि वो राज्य सरकार की इंडस्ट्रियल कॉरिडोर योजना हो, केंद्र सरकार की ना हो। Chennai Kanyakumari industrial corridor Tamil Nadu loan ले रहा है बार बार, उसके लिए चार सौ चौरासी मिलियन यूएस डॉलर का लोन उसने एशियन डेवलपमेंट बैंक से लिया था, है ना, ठीक है।
क्लियर है? चल आगे बढ़ते हैं दोस्तों। पुष्कर महोत्सव किस राज्य में 12 साल के बाद मनाया गया? पुष्कर मेला कहाँ का मेला है दोस्तों? मेला और महोत्सव याद रखिए, अभी संडे वाले पेपर में भी कोई उत्सव मेला पूछा था, ठीक है, क्लियर है। Sir I repeat your lecture are most important because I have confronted few questions and become happy while answering in exam. तो जब एग्जाम में जो है क्वेश्चन आता है ना तो बहुत खुशी मिलती है, बहुत ही खुशी मिलती है। जैसे कि शिवानी को खुशी मिली, पहला ही क्वेश्चन जब उसके एग्जाम में आया एनआईसीएल में कि बताओ रशियन फिल्म फेस्टिवल में ब्रांड एम्बेसडर कौन है, तो मैं आप लोगों को हमेशा रिपीट करता था कि जब वी मेट वाला डायरेक्टर है इम्तियाज अली, ये जब वी मेट वाला डायरेक्टर है इम्तियाज अली, ये रशियन फिल्म फेस्टिवल का ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। तो ये बात आ गई, पहला ही क्वेश्चन, तो भाई दिल खुश हो गया। जब पहला ही क्वेश्चन ऐसा आ जाता है तो भाई साहब फिर तो पूरा पेपर बन जाता है। तो पुष्कर फेस्टिवल जो है दोस्तों, ये जो है पशु मेला है, ये जो है आपके यहाँ पे आंसर गलत लिखा हुआ है, राजस्थान इसका आंसर होगा, ठीक है, इसका आंसर तो राजस्थान होगा, ओके, क्योंकि पुष्कर तो राजस्थान में है, अजमेर के पास, ठीक है। या तो हो सकता है या जम्मू कश्मीर में मनाया गया है पुष्कर महोत्सव, हो सकता है कि ये जम्मू कश्मीर में मनाया गया हो। सीएसके का बहुत अफसोस है सर। हाँ देखिए, एक क्वेश्चन था यूनिकॉर्न, जब एक कोई आ, ए, उसकी ए, वो एक लाख करोड़ की कंपनी हो जाती है तो उसे यूनिकॉर्न कंपनी कहते हैं, है ना। यानी पहला बेंचमार्क इंडस्ट्रीज बनने की ओर आगे बढ़ गई, बड़ी कंपनी बनने की ओर आगे बढ़ गई। तो दोस्तों क्वेश्चन पूछा था कौन सी आईपीएल टीम यूनिकॉर्न बन गई, तो चेन्नई सुपर किंग बनी थी यूनिकॉर्न। अब ये क्वेश्चन जो है आता हुआ जो है शिवानी छोड़ दी, उसको लगा डाउट कि सीएसके है कि कौन है। अब भाई मुकेश अंबानी की भी कंपनी है उसमें, लेकिन उससे थोड़ी है मुकेश अंबानी कंपनी है। यूनिकॉर्न तो आप तब बनोगे ना जब आप पैसे कमाओगे, जब आप पैसे बनाओगे। तो सीएसके उसका आंसर था। तो अब यहाँ पे ये पुष्कर मेला वाला कंफ्यूजन है, इसको हम लोग देख लेंगे, ठीक है। इसको जो है कहा जाए, इसको हम लोग देख लेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो है पुष्कर स्नान सबसे महत्वपूर्ण उस धार्मिक महोत्सव के रूप में माना जाता है जिसके दौरान भक्त आमतौर पर शादीपुरा में मृतकों के लिए प्रार्थना करते हैं। हाँ, ये जम्मू कश्मीर ही आंसर। मृतकों की राख को झेलम और सिंध के संगम स्थल पर विसर्जित कहते हैं, विसर्जित करते हैं, ठीक है, क्लियर है। तो देखिए भैया, ये झेलम और सिंध के संगम पर लोग अपनी पूर्वजों की राख को विसर्जित करते हैं। ये पुष्कर स्नान मेला जम्मू कश्मीर का जो है 12 साल बाद हुआ है। जम्मू कश्मीर ही राइट आंसर है जिस हिसाब से एक्सप्लेनेशन लिखा है, ठीक है, क्लियर है, समझ गए। चलो लेकिन ये जो है फोटो किसी और मेले की है, पुष्कर मेला की है, जो एक बहुत बड़ा पशु मेला भी लगता है, उसको क्या कहते हैं, एक बहुत बड़ा पशु मेला लगता है भारत में, वो कौन सा है? हाँ झेलम, और वो तो वहीं पे जम्मू कश्मीर आंसर। झेलम का व्यास का नाम सुनते ही मैंने जम्मू कश्मीर को फाइनल कर दिया, ठीक है। हाँ तो दोस्तों विकलांग लोगों का, जिन्हें आजकल दिव्यांग लोग कहा जाता है, पर्सन विथ डिसेबिलिटी, है ना, तो दोस्तों इनका जो है अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तीन दिसंबर को मनाया जाता है। तीन दिसंबर को इनका अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है दोस्तों, ठीक है, क्लियर है, बहुत बढ़िया। दोस्तों अभी दिव्यांग लोगों की एक बहुत बड़ी टीम गई थी, टीम क्लॉ, टीम क्लॉ, जो सियाचिन ग्लेशियर, दुनिया की सबसे ऊंची युद्ध भूमि, जहां पे लोग सांस लेने में तकलीफ होती है, दिव्यांग लोगों की एक बहुत बड़ी टीम गई थी जिसका नाम था operation blue freedom. Social justice ministry, social justice और एम्पावरमेंट मिनिस्ट्री ही इन इस जो है दिव्यांग लोगों के कल्याण के लिए जिम्मेदार मंत्रालय है, ये भी याद रख लीजिए। आजकल मंत्रालय भी याद रखना पड़ता है ना, social justice and empowerment minister ही इसके लिए जिम्मेदार मंत्रालय। भारत किस देश के साथ मिलकर काम करने के लिए जी ट्वेंटी ट्रॉइका में शामिल हुआ है? तो दोस्तों ये जो है <clears throat> इंडोनेशिया इटली के साथ मिलकर ट्रॉइका में शामिल हुआ है, क्योंकि इटली में इस बार हुआ, इंडोनेशिया में अगली बार होगा, उसके अगली बार इंडिया में होगा, तो ट्रॉइका में ये शामिल हो गया, ठीक है, क्लियर है दोस्तों। इंडी इंडोनेशिया दुनिया का सबसे बड़ा आर्किपेलागो है, द्वीप समूह है, जकार्ता इसकी कैपिटल है, जोको विडोडो इसके प्रेसिडेंट है दोस्तों, और जकार्ता में ही आसियान का मुख्यालय है, association of South East Asian, जिसमें दस कंट्री मेंबर है। दोस्तों इटली की कैपिटल रोम है दोस्तों, और रोम के अंदर एक वेटिकन सिटी देश है दोस्तों, ठीक है, जो कि सबसे छोटा देश है। सबसे नया रिपब्लिक बना है बारबाडोस, एक सौ तिरपन साल की गुलामी के बाद ब्रिटेन से आजाद होकर के एक अलग रिप, रिपब्लिक कंट्री अब जाके बारबाडोस बना है। इटली की पीएम की बात करें मारियो ड्रैगी है, इटली की प्रीमियम जो है मारियो ड्रैगी है। जी ट्वेंटी के ये सारे मेंबर्स हैं, मैंने बोला था कि उन्नीस तो ये देश हैं और बीसवां ये यूरोपियन यूनियन है, ठीक है, जिसमें खुद सत्ताईस देश है, ठीक है, जी ट्वेंटी मेंबर कंट्रीज। दो हज़ार तेईस में भारत अध्यक्षता करेगा और पीयूष गोयल शेरपा होंगे। किस कंपनी ने I G L A one M मिसाइलों की सप्लाई के लिए भारतीय सेना के साथ 471.41 करोड़ रुपए के अनुबंध पर हस्ताक्षर किए? Which company signed a contract with the Indian Army worth rupees point four one crore to supply IGLA one M missile. तो दोस्तों ये Bharat Dynamics Limited, Bharat Dynamics Limited, okay clear है दोस्तों। आज मैं सोच रहा हूं कि नवंबर मंथली रिवीजन न करा के 11 बजे आप लोगों का जो क्वेश्चंस पूछे गए थे ऐप में, जो एन आई ए सी एल के एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे गए थे उस पर एक डिस्कशन कर लिया जाए, उस पर एक डिस्कशन कर लिया जाए, कैसा रहेगा? 11 बजे ऐप पर, ऐप पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा, वहां से डायरेक्ट। मेरे अभी 8:30 बजे भी लेक्चर होने वाला है जिसमें हम लोग best 200 current affair with banking awareness पढ़ रहे हैं। तो दोस्तों भारत के साथ इसने करोड़ रुपए के अनुबंध पर हस्ताक्षर किसने किए हैं दोस्तों? भारत डायनेमिक्स लिमिटेड ही तो मिसाइल बनाता है। ये हैदराबाद की ऑर्गेनाइजेशन है दोस्तों, जिसने आकाश मिसाइल, बहुत सारी मिसाइल जो है इसने भारत को दी है, ठीक है। भारत डायनेमिक्स लिमिटेड ये I G L A one M missile की भी सप्लाई के लिए भारतीय सेना को जो है बोल चुका है, ठीक है। तो मिसाइल बनाने में जो है भारत डायनेमिक्स लिमिटेड बनाती है, डीआरडीओ परीक्षण करती है, ठीक है, क्लियर है, याद रखिए। किस मंत्रालय ने सभी 100 भाग लेने वाले शहरों के लिए स्मार्ट सिटी मिशन के कार्यान्वयन की समय सीमा जून 2023 तक बढ़ा दी है? दोस्तों जैसे अभी क्लीन, अ, स्वच्छ भारत का एक वो आया, रिपोर्ट आया कि क्लीनेस्ट सिटी जो है इंदौर हो गया पांचवी बार, क्लीनेस्ट कैंटोनमेंट अहमदाबाद हो गया, क्लीनेस्ट गंगा टाउन वाराणसी हो गया, क्लीनेस्ट स्टेट छत्तीसगढ़ हो गया, बड़े में छोटे में झारखंड हो गया। तो ये सब हम लोग ने पढ़ा कि 10 लाख से अधिक आबादी में वो दस, 3 लाख से 10 लाख में नोएडा, 1 से 3 लाख में न्यू दिल्ली म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, तो ये सब हम लोगों ने पढ़ा था। क्लीनेस्ट डिस्ट्रिक्ट सूरत बना, ये हम सब लोग ने पढ़ा। लेकिन अब स्मार्ट सिटी मिशन का जो है पूरा जो 100 स्मार्ट सिटी बनाई जा रही है, इसकी इंप्लीमेंटेशन की जो डेडलाइन है वो बढ़ा दी गई है। इसकी इंप्लीमेंटेशन की जो डेडलाइन है वो मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग एंड, अ, जो है अर्बन अफेयर के द्वारा बढ़ा दी गई है। स्मार्ट सिटी तो इसी के थ्रू आएगा। श्री हरदीप सिंह पुरी दोस्तों इसके मिनिस्टर है, वो नेचुरल गैस और पेट्रोलियम मिनिस्टर भी है, ठीक है। 100 स्मार्ट सिटी मिशन है दोस्तों, और अमृत मिशन में जो है 500 न्यू सिटीज डेवलप की जाएगी। जो शहर है उन्हें स्मार्ट सिटी बनाओ, जो कस्बे हैं उन्हें शहर बनाओ, ये अमृत योजना है। Atal mission rejuvenation for urban transformation, ठीक है, क्लियर है दोस्तों। ऐसा ही क्वेश्चन अभी बैंक में लास्ट मंथ पूछा था कि कौन सी योजना का डेट बढ़ाया गया है, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण, अ, हेल्थ इंश्योरेंस का, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना का, इन सब की डेट बढ़ाई गई है, एक्सटेंड की गई। पूछा, अभी ये भी पूछा था परसों वाले पेपर में, यानी कि परसों नहीं कल वाले पेपर में, यानी संडे सैटरडे को हुआ था ना पेपर परसों, तो परसों वाले पेपर में ये पूछा था कि जो फॉरेन पॉलिसी है भारत की, एफडीआई निवेश को बढ़ाने के लिए, फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स को बढ़ाने के लिए जो फॉरेन पॉलिसी है, ट्रेड पॉलिसी है, उसको कितने साल का एक्सटेंशन दे दिया गया है। तो एक्सटेंशन वाले क्वेश्चंस एग्जाम में इंपॉर्टेंट हो जा रहे हैं। ठीक है, क्लियर है, समझ गए, बहुत बढ़िया। तो जून 2023 तक इसको बढ़ा दिया गया है दोस्तों। ठीक है, इस स्कीम की शुरुआत जून 2015 में की गई थी, तो 2015 से आपका ये आठ साल हो गया। इसके लिए केंद्रों और राज्यों को अब सत्ताईस हजार दो सौ पैंतीस करोड़ रुपए इश्यू भी किए गए। ठीक है, 27,235 करोड़ रुपए इसके लिए निकाले भी गए हैं। Who co-chaired the ninth India European Union Energy Panel along with European Commission's Mechtild Wörsdörfer। तो दोस्तों यहाँ पे जो है मेकथिल्ड वॉर्सडॉर्फर जो यूरोपियन यूनियन की है, इसके साथ दोस्तों जो है किसने को चेयर किया भारत की तरफ से? तो भारत की तरफ से रीनत संधू जी जो हमारे विदेश मंत्रालय में सचिव हैं, उन्होंने दोस्तों जो है ये किया है अध्यक्षता, इनके साथ मिलके बातें करना शुरू किया है। यूरोपियन कमीशन की है ये वॉशडॉर्फर, इनके साथ। ठीक है, देख रहे दोनों वर्चुअल मीटिंग कर रही हैं, टीवी पे देख कौन रही है हमको नहीं समझ में आ रहा है। ठीक है, जलवायु पे बात हो रही है, स्वच्छ ऊर्जा पे बात हो रही है, जलवायु भागीदारी पे बात हो रही है, तो यहाँ पे इन सब चीजों पे इन लोग के बीच में बात हुई है। कोई बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, बस सुन लो। संचार राज्य मंत्रालय ने किस कंपनी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ के अवसर पर स्मारक डाक टिकट जारी किया? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी उस कंपनी की मनाई गई, किस कंपनी की मनाई गई? महिंद्रा ग्रुप की। ये देखिए आनंद महिंद्रा जी हैं, बहुत काबिल आदमी है, भारत सरकार के बहुत सारे पैनल्स में हैं। अभी डिफेंस मिनिस्ट्री का जो हाईटेक पैनल है उसमें भी हाई लेवल एनसीसी की जो डिफेंस मिनिस्टर वाली थी उसमें आनंद महिंद्रा है, एम एस धोनी है। तो ये महिंद्रा ग्रुप के हैं दोस्तों, बहुत ज़्यादा news में रहते हैं अपने अच्छे कार्यों के लिए। महिंद्रा ग्रुप में आप देख रहे हैं महिंद्रा स्कॉर्पियो, और पता नहीं Mahindra two wheeler, Mahindra finance, Mahindra tractor, Mahindra Jio, Mahindra logistic और पता नहीं क्या क्या महिंद्रा ग्रुप में बहुत सारे महिंद्रा रिटेल है ना, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आप देख रहे हैं। फर्स्ट चॉइस, ये सब महिंद्रा ग्रुप का है। ठीक है, क्लियर है। Mahindra group and he also urged the group to collaborate with the postal department to improve the delivery of social services in the rural area. तो पोस्टल डिपार्टमेंट के साथ ये मिलकर काम करने को भी कह रहे हैं, इसलिए इनके 75 साल पूरे होने पे महिंद्रा ग्रुप को दोस्तों जो है पोस्टल स्टैम्प डाक टिकट जारी किया गया। पूछा जाएगा, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि कौन सी कंपनी के नाम पे डाक टिकट जारी किया गया, ये क्वेश्चन एग्जाम में आएगा।
India achieve the target of dot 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 power generation capacity from non fossil fuel source. Bharat ने गैर जीवाश्म ईंधन स्रोतों से बिजली उत्पादन क्षमता का कितना परसेंट लक्ष्य हासिल कर लिया है? ठीक है, फोसिल्स में क्या होता है दोस्तों, ये सब जो मिट्टी के तेल और ये सब जो होता है, किरोसिन, कोयला, न्यूक्लियर, नेचुरल गैस, ये सब फोसिल्स होते हैं, यानी जमीन के अंदर से निकाले जा रहे हैं, जीवाश्म जमीन के अंदर से ये चीज निकाली जा रही है। ये दोस्तों फोसिल्स और ये सोर्स है, जिसमें सबसे खतरनाक ग्रीन हाउस जो को, कोयला है, जिसकी जो है खपत को 2030 तक कम करने का लक्ष्य भारत ने लिया है। 2070 तक नेट जीरो इमिशन का लक्ष्य लिया। लेकिन दोस्तों अब ऐसा क्वेश्चन पूछा, क्योंकि अलग-अलग कंट्री ने अलग-अलग लक्ष्य लिया होगा, ऐसा क्वेश्चन पूछा कि किस कंट्री ने 2060 तक नेट जीरो होने की बात की, 260 तक किस कंपनी ने जो है नेट जीरो होने की बात कही है, ऐसा भी क्वेश्चन पूछ लिया। अब भाई हम लोग भारत का याद करें कि 2047 तक तुम एनर्जी इंडिपेंडेंट हो जाओगे, 2030 तक तुम 450 गीगावाट से अब 500 गीगावाट कर लियो कि हम non fuel non fossils fuel source को करेंगे। इसका टारगेट है इनका तीस, 2030 तक, जो पहले 450 गीगावाट था, अब इनका टारगेट है आपका 500 गीगावाट। इन्होंने सीओपी 26 ग्लासगो में ये बात कहा है, ठीक है। अब दोस्तों यहां पे जो है गैर जीवाश्म ईंधन स्रोत के लिए इन्होंने 40% जो है इसको प्राप्त कर लिया। रिन्यूएबल एनर्जी यानी कि किसे कहोगे, जो नॉन फोसिल है, solar energy, biomass energy, wind energy, geothermal energy, जो ज्वालामुखी से भी एनर्जी आती है, जैसे अभी एल सल्वाडोर एक बिटकॉइन सिटी बना रहा है एल सल्वाडोर, जिसमें वो एनर्जी जो है, ऊर्जा जो ले रहा है कोंचागुआ ज्वालामुखी से ले रहा है, कोंचागुआ वोल्केनो से ले रहा है, तो ये भी एक रिन्यूएबल एनर्जी है, क्योंकि ये तो भाई एनर्जी निकली रही है, उससे कुछ बिजली बना लो, हाइड्रो पावर, पानी वाली बिजली। तो ये सब दोस्तों तो है ही हमारे पास, तो ये सब रिन्यूएबल एनर्जी में आता है, है ना। एक और आता है, एक और भारत में जोड़ा गया है रिन्यूएबल एनर्जी में, वो इसमें नहीं लिखा है, मैं लिख दे रहा हूं, ओशियन वेव्स। ओशियन वेव्स से जो एनर्जी उत्पन्न की जा रही है उसे भी दोस्तों जो है आ, कहा जाता है रिन्यूएबल एनर्जी। सोलर एनर्जी तो सबसे बड़ा स्रोत है ही, अब बाकी ये सब जो है तुम्हारा नॉन फ्यू रिन्यूएबल एनर्जी है, कोयला, फोसिल्स फ्यूल, ये सब, ठीक है, क्लियर है। तो दोस्तों 156 गीगावाट जो है ये अचीव हो गया है। दोस्तों 156 गीगावाट जो है ये भारत ने अचीव कर लिया, जो 40% है इनका जो अचीव टारगेट है उसका। ओके, दोस्तों भारतीय सेना ने लद्दाख क्षेत्र में सेना की निगरानी की क्षमताओं को बढ़ाने के लिए किस देश से उन्नत हेरॉन ड्रोन प्राप्त किए? Indian Army received the advance Heron drone from which country to boost the army surveillance capacity in Ladakh centre? तो लद्दाख में दोस्तों जो है इन्होंने ड्रोन जो प्राप्त किया है चाइना से लड़ने के लिए इजराइल से प्राप्त किया है। इजराइल भारत का बहुत तगड़ा मित्र देश है। 26 नवंबर को जो मुंबई अटैक हुआ था तो इजराइल ने ये बात अपने ट्विटर अकाउंट से लिखी थी कि we never forget the wounds, यानी हम अपने घाव कभी नहीं भूलेंगे, हम अपने घाव कभी नहीं भूलेंगे। और मतलब क्यों? क्योंकि मालूम है जब मुंबई में कसाब ने और इसके जो है गुर्गों ने जब अटैक किया था तो उन्होंने यहूदियों के घर पे भी अटैक किया था। बड़ा प्री प्लानिंग जो है कि अटैक था, जहां जाना चाहे थे वो गए थे। नरीमन हाउस पे जो है अटैक किया था, जहां केवल ज्यूज लोग रहते हैं, यहूदी लोग रहते हैं, इजरायली लोग रहते हैं। उस नरीमन हाउस पे अटैक किया था। इसलिए इजराइल नहीं भूलता अपने दुश्मनों को। पाकिस्तान को वो सबक सिखाएगा, भारत भले नहीं सिखाया हो, लेकिन इजराइल कभी भूलता नहीं है। पाकिस्तान से वो बदला चुन चुन के लेगा। ठीक है, इजराइल जेरूसलम सेलेक्ट जो है सांसद का नाम इनका नेसेट है। अभी परसों के एग्जाम में जो है मालदीव के संसद का नाम पूछ लिया। तो दोस्तों अब आपको सारे सांसदों का नाम याद रखना चाहिए, क्योंकि एग्जाम में एसएससी में सांसद के नाम पूछता है कि इस देश के सांसद को क्या कहते हैं, है ना। सूरा किस देश की सांसद को कहते हैं बताइए जरा। सूरा किस देश की सांसद को? देखिए इधर क्यों भाग आता है बार बार। नेशनल असेंबली किस देश के सांसद को कहते हैं बताओ। तो दोस्तों याद रखेंगे इसने यूएई के साथ भी समझौता किया है, अब्राहिम समझौता, दोनों देश एक दूसरे को मान्यता भी देने लगे हैं। ठीक है, चीनी गतिविधियों की निगरानी करने के लिए ये आपातकालीन खरीद की गई है। उस क्योंकि भाई वो क्या कर रहे बॉर्डर पे कैसे पता चलेगा। उस संगठन का नाम बताइए जिसने भारत में स्कूली शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार के लिए समग्र शिक्षा को 500 मिलियन डॉलर का ऋण स्वीकृत किया है। तो फिर से दोस्तों यहाँ पे आंसर होगा हमारा Asian Development Bank. Asian Development Bank समग्र शिक्षा। आसाम की समग्र शिक्षा की जो ब्रांड एम्बेसडर है दोस्तों वो लवलीना बोर्गोहेन है। लवलीना बोर्गोहेन आईसीसी प्रूडेंशियल की तैयारी सही हो तो जीत पक्की है कि भी ब्रांड एम्बेसडर बनी है। मेजर ध्यानचंद पुरस्कार मिला है। बॉक्सिंग में पहली बार टोक्यो ओलंपिक में गई थी, ब्रॉन्ज जीती है वेल्टर वेट कैटेगरी में 64 केजी टू 69 केजी में पहली आसामी महिला है जिन्होंने मेडल जीता है ओलंपिक में। किस कंपनी ने अपने एचएनआई क्लाइंट्स, मैंने आप लोगों को एक दिन बताया था कि एचएनआई शब्द जब आप बैंक में जॉब करोगे तो बड़े अमीर लोगों के लिए यूज होता है, जो बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं, अमीर लोग होते हैं उस ब्रांच के, उस बैंक के, उनको एचएनआई वर्ड यूज किया जाता है, हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स। तो एचएनआई का भी फुल फॉर्म कभी आपके एग्जाम में पूछ सकता, सकता है। तो portfolio management service market place along with PMS Bazaar, किस कंपनी ने अपने एचएनआई निवेशकों के लिए पीएमएस बाजार के साथ एक portfolio management service market place launch किया? मार्केट प्लेस कहां? जहां पे पीएमएस सर्विसेज का पूरा का पूरा बल्क यहां पे मिलेगा। दोस्तों पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विस किसे कहते हैं? जो कि आपकी पैसे को एक सही तरीके से अलग-अलग कंपनियों में निवेश करें। जो एक्सपर्ट लोग होते हैं, एक्सपर्ट लोग होते हैं जो आपको बोलेंगे इस कंपनी में पैसा लगाइए, इस कंपनी में पैसा लगाइए, एक पूरी लिस्ट बना के आपको दे देंगे कि आपका पैसा यहां यहां लगा है, आपका पैसा इतना एचडीएफसी में लगा, इतना आईसीआईसीआई में लगा, इतना एलएनटी में लगा, इतना इन्फोसिस में लगा, इतना टीसीएस में लगा, इतना रिलायंस इंडस्ट्री में लगा, इतना जो है महिंद्रा ग्रुप में लगा। अब इसी लिस्ट को दोस्तों पोर्टफोलियो कहते हैं। और जो बहुत बढ़िया पोर्टफोलियो बनाता है दोस्तों वो उतना ज्यादा ग्रोथ अपने कस्टमर को कराता है और उसी में ज्यादा निवेशक आते हैं। तो इसलिए म्यूचुअल फंड की भी जो सेवा है उसे पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विस कहा जाता है। ठीक है, तो दोस्तों पीएमएस बाजार के साथ किन्होंने ये काम शुरू किया है? तो पीएमएस बाजार के साथ पेटीएम मनी ने ये जो है मार्केट प्लेस लॉन्च किया है। पेटीएम मनी आजकल इन्वेस्टमेंट में बहुत सारे काम कर रहा है, बहुत तेजी से आगे निकल रहा है। ठीक है, क्लियर है? तो दोस्तों आज आप लोगों को पोर्टफोलियो मैनेजमेंट समझ में आ गया। पोर्टफोलियो मैनेजमेंट किसे कहते हैं समझ में आ गया, समझ गए? पोर्टफोलियो मैनेजमेंट समझ में आ गया। दोस्तों पेटीएम मनी का जो हेडक्वार्टर है वो बेंगलुरु में है। ये बड़ी काम की बात है क्योंकि यहां आप कंफ्यूज हो जाएंगे, क्योंकि पेटीएम का हेडक्वार्टर नोएडा में है, पेटीएम पेमेंट बैंक का भी हेडक्वार्टर नोएडा में है, पेटीएम पेमेंट बैंक का भी हेडक्वार्टर नोएडा में है। लेकिन जब पेटीएम मनी का हेडक्वार्टर आपसे एग्जाम में पूछेगा तो आपका आंसर हो जाएगा बेंगलुरु। ठीक है, पेटीएम के हेड आपके वो है क्या, Vijay Shekhar Sharma. Paytm payment bank के हेड हैं सतीश कुमार गुप्ता।
और पेटीएम मनी के जो हेड हैं वो वरुण श्रीधर हैं। वो कौन है? वरुण श्रीधर है। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ गई? चल बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। उस कंपनी का नाम बताइए जिसने रिटेल स्टोर पर कार्डलेस ईएमआई लॉन्च करने के लिए एम स्वाइप के साथ पार्टनरशिप की है। तो एम स्वाइप के साथ दोस्तों पार्टनरशिप करके जिसने कार्डलेस ईएमआई रिटेल स्टोर पर शुरू किया, रिटेल स्टोर पर कोई कार्ड नहीं, ईएमआई बन जाएगी, आप सामान खरीदिए। तो दोस्तों ये जो है किसने शुरू किया है एम स्वाइप के साथ? क्रेडिट बी ने शुरू किया है। किसने शुरू किया है? क्रेडिट बी ने शुरू किया है। क्रेडिट बी ने शुरू किया है। ठीक है, क्लियर है। क्रेडिट बी एक फिनटेक लेंडिंग प्लेटफॉर्म है जिसने प्रमुख रिटेल स्टोर पर पूरी तरीके से डिजिटल कार्डलेस ईएमआई की पेशकश करने के लिए एम स्वाइप के साथ साझेदारी की है। इस साझेदारी के तहत ग्राहक एम स्वाइप से जुड़े दो लाख मर्चेंट स्टोर और पांच लाख रिटेल स्टोर से खरीदारी कर सकते हैं। दो हज़ार बाईस के अंत तक पूरे भारत में क्रेडिट बी के साथ साझेदारी की जाएगी। कार्डलेस ईएमआई के तहत क्रेडिट बी एक लाख रुपए तक की खरीदारी के लिए बाद में भुगतान करने का विकल्प प्रदान करेगा, जिसे तीन से बारह महीने की अवधि में ईएमआई में बदला जा सकता है। तीन से बारह महीनों की अवधि में ईएमआई में बदला जा सकता है। ओके, क्लियर है। चलिए, किस खिलाड़ी ने मलेशियाई ओपन स्क्वैश चैंपियनशिप में पुरुष सिंगल का खिताब जीता है? स्क्वैश वो गेम होता है दोस्तों जिसमें आप जो है टेनिस से मारते हैं और दीवार पे मारते हैं, फिर अगला प्लेयर मारता है। सौरभ घोषाल और दीपिका पल्लिकल ये पहले से ही बहुत पुराने स्क्वैश चैंपियन हैं। सौरभ घोषाल और दीपिका पल्लिकल ये लोग दोस्तों कई बार एग्जाम में आता है किस गेम से रिलेटेड है। जैसे कि कल ही क्वेश्चन पूछा था जो अभी परसों एग्जाम हुआ कि भवानी देवी ने अभी एक टूर्नामेंट जीता है, वो कौन से खेल से संबंधित है? तो भवानी देवी तो ओलंपिक में भी क्वालिफाई करने वाली पहली फेंसर हैं, फेंसर यानी तलवारबाज। तो वो क्वेश्चन यानी बैंक बैंक के एग्जाम में ना आपसे बस इतना पूछेगा ये गेम कौन सा खेलते हैं, बस इतना बता दो। पैंतीस अर्जुन पुरस्कार लोग जीते हैं, उनमें उन सभी पैंतीसों के नाम देख लेना वो गेम कौन सा खेलते हैं। बारह मेजर ध्यानचंद पुरस्कार लोग जीते, बस इतना देख लेना वो गेम कौन सा खेलते हैं। किसको मिला है मत याद करना, लेकिन वो गेम कौन सा खेलते हैं ये बहुत ध्यान में रख लेना। ठीक है, क्लियर है। अवधेश शुक्ला जी बहुत दिन बाद कॉफी पिला रहे हैं, पहले ये हमेशा पिलाते थे, अब आजकल जो है ये हम लोगों का ध्यान नहीं रख रहे थे। आज जब देखा इन्होंने कि बहुत सारे क्वेश्चन हैं दो दिन के गैप के बाद, तो आज इन्होंने कहा कि चलो बीच में कॉफी पिला देते, इंटरवल हो गया उनके हिसाब से। दोस्तों तो वीमेंस टेनिस एसोसिएशन ने जो है अपने देश में अपने सभी टूर्नामेंट स्थगित कर दिए हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट news है। क्यों news ये इंपॉर्टेंट है? क्योंकि दोस्तों इसमें चाइना है हमारा दुश्मन, और मैं और सबसे बड़ी बात है यहाँ पे कोई विद्रोह नहीं करता, कोई अपने गवर्नमेंट के खिलाफ आंदोलन नहीं करता, विद्रोह नहीं करता, क्योंकि वहां पे भाई साहब डेमोक्रेसी है ही नहीं। जैक मा को गायब कर दिया भाई साहब अली बाबा, जो कि इतना अमीर आदमी थे, एशिया के सबसे अमीर आदमी, उनका सबसे बड़ा आईपीओ आने वाला था, उसे भी स्थगित कर दिया था। केवल जैक मा ने जो है शी जिनपिंग के लिए और चाइना की गवर्नमेंट की पॉलिसीज पर बोल दिया था किसी सेमिनार में कि इनको रिव्यू करना चाहिए। इतने पे तो उनको महीनों के लिए गायब कर दिया दोस्तों। अब दोस्तों ये news में क्यों है कि महिला टेनिस संघ डब्ल्यूटीए ने चीनी टेनिस खिलाड़ी पेंग सुआई की सुरक्षा को लेकर चिंता के बाद चीन में अपने सभी टूर्नामेंट को स्थगित करने की घोषणा की है। दो नवंबर को चीनी सरकार के एक शीर्ष अधिकारी के खिलाफ यौन उत्पीड़न का आरोप लगाने के बाद दोस्तों पिछले कुछ हफ्तों में खिलाड़ी की भलाई के लिए डब्ल्यूटीए चीनी सरकार के साथ उलझा हुआ है। समझ रहे हैं कि नहीं? मतलब कि गवर्नमेंट ऑफिशियल मतलब होता है कि सरकारी आदमी, चाइना की सरकार का आदमी वहां की महिलाओं के साथ जो है जो भी मीटू कैंपेन कर रहा है, चाहे कि तुम्हें हम मेडल दिलवा देंगे या तुम्हें हम इस टूर्नामेंट में हिस्सा दिलवा देंगे, तुम्हें टीम में जगह दिलवा देंगे, जिस भी तरीके से ये जो है सेक्सुअल असॉल्ट कर रहा है, इसकी जो है जो है जब रिपोर्ट की गई तो इसके बाद दोस्तों ये बहुत बड़ा कदम women's tennis association, world tennis association नहीं है, विमेंस टेनिस एसोसिएशन ने यह कदम उठाया है। Suspension of all its tournaments in China after concern over Chinese tennis player Peng Shuai safety. दोस्तों भारत में शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल में सुधार के लिए गरीबी में कमी के लिए जापान फंड से किस संगठन को 15 करोड़ रुपए अनुदान मिला है? किस संगठन को 15 करोड़ रुपए का अनुदान मिला है? तो दोस्तों ये जो है एशियन डेवलपमेंट बैंक। अब देखो दोस्तों यहां पे बात समझना, देखो आपके बजट में एक होता है करंट अकाउंट है ना, और एक होता है कौन सा, नहीं नहीं, एक होता है करंट अकाउंट और कैपिटल अकाउंट तो उसमें होता है फॉरेन ट्रेड में, इसमें होता है एक आपका रेवेन्यू, रेवेन्यू बजट या रेवेन्यू रिसिप्ट, और एक होता है कैपिटल रिसिप्ट, एक होता है कैपिटल रिसिप्ट। दोस्तों जो आप कमा के लाए हो वो रेवेन्यू रिसिप्ट में लिखते हो, जैसे सरकार की जो कमाई है टैक्सेस से है, फाइन्स से है, डिविडेंड से है, जो सरकारी कंपनियों में हिस्सेदारी है, जो सरकारी कंपनियों का प्रॉफिट है वो है, जो वापस नहीं करना है वो हम रेवेन्यू रिसिप्ट में लिखते हैं, जिस और रेवेन्यू डेफिसिट की ही बात भी होती है, है ना। जो वापस करना है उसे हम कैपिटल अकाउंट में लिखते हैं, चाहे आपका फॉरेन ट्रेड वाला हो चाहे बजट वाला हो। जैसे कि बाहर से वर्ल्ड बैंक से लोन लिया, आईएमएफ से लोन लिया, एशियन डेवलपमेंट बैंक से लोन लिया, तो ये सब कैपिटल रिसिप्ट माना जाता है, क्योंकि ये वापस करना है, वापस करना है एक दिन ना, जो बाकी जो वापस करना है उसे कैपिटल रिसिप्ट में लिखा है, जो कमाया नहीं है, मतलब समझ लो जो कमाया नहीं है, जो प्रॉपर्टी और बेच के भी पैसा आता है, डिसइन्वेस्टमेंट से भी जो पैसा आता है उसको भी कैपिटल अकाउंट में लिखते हैं, क्योंकि वो कमाए थोड़ी हो, अपने पूर्वजों की प्रॉपर्टी बेचे हो, तो उसको भी हम कमाई में नहीं लिखते, कैपिटल अकाउंट में लिखते हैं। यहां पे दोस्तों लोन नहीं है, यहां पे बात हो रहा है ग्रांट का। ग्रांट का मतलब होता है अनुदान, अनुदान का मतलब होता है हर बड़ी कंट्री अपने छोटी कंट्री को अनुदान देती है। जैसे भारत जाता है बांग्लादेश को, मालदीव को, श्रीलंका को अनुदान देता है, ऐसे ही बड़े देश भी भारत आते हैं तो भारत को अनुदान देते हैं। यूके आता है तो अनुदान देता था, अमेरिका आता था तो अनुदान देता था, मनमोहन सरकार तक देता था। फिर मोदी जी लगे बात करने, हम आंख मिला आंख मिला के बात करेंगे, ऐसे करेंगे वैसे करेंगे, तो जापान भी देता है, ठीक है। तब से थोड़ा अनुदान कम हो गया, तो पंद्रह करोड़ रुपए का अनुदान दिया गया है जापानी फंड से भारत में शहरी प्राथमिक हेल्थ केयर के लिए। पंद्रह करोड़ रुपए का अनुदान मतलब इसको वापस नहीं करना है, यानी अनुदान जो है ये वापस नहीं करना है, ये एक तरीके से आपको दे दिया गया है एक बड़े भाई की तरफ से छोटे भाई को पॉकेट मनी के रूप में खर्चे के लिए। ये कोई लोन भी नहीं है ना इसको वापस करना है, तो जो वापस नहीं करना है वो कमाई हो गई, वो रेवेन्यू रिसिप्ट में जाएगा। यानी कि ग्रांट्स भी जो होते हैं दोस्तों वो किस तरफ जाते हैं, रेवेन्यू रिसिप्ट में जाते हैं, बजट के रेवेन्यू रिसिप्ट में जाते हैं। बात समझ में आ गई? चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शानदार। फिर एशियन डेवलपमेंट बैंक, तो एशियन डेवलपमेंट बैंक की जितनी बात की जाए कम है। Grant is aligned with 300 million dollar loan support, तो 300 मिलियन डॉलर का लोन भी यहाँ पे है और अनुदान कितना है 15 करोड़ का। From ADB to government of India to strengthen CPHC primary health centre, central primary health centre under the Pradhan Mantri Ayushman Bharat health infrastructure mission. अभीम योजना दोस्तों ये जो है अभी जो है वाराणसी से शुरू की गई थी पिछले महीने। चौसठ हजार करोड़ रुपए की ये योजना है, चौसठ हजार लाख करोड़ रुपए की ये बजट के हिसाब से ये योजना है, ठीक है, ठीक है, क्लियर है। चौसठ हजार करोड़ ही होगा, लाख नहीं होगा। ओके, समझ गए। चलो, तो ये अभीम योजना है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने की योजना है दोस्तों। भारत में चार मेडिकल डिवाइस पार्क इसके लिए बनाए भी गए। यार ये पता नहीं क्यों है यहाँ पे ये भाग जा रहा है उस तरफ मेरा, पता नहीं क्या हो रहा है, मैं बहुत परेशान हूं। ठीक है, दोस्तों तो डॉक्टर अंबेडकर जी की पुण्यतिथि है आज, विशाल महोत्सव कर रहे हैं। भाई डॉक्टर अंबेडकर जी के जो बर्थडे को हम लोग वर्ल्ड नॉलेज डे मनाते हैं। भाई साहब इतना नॉलेजेबल बंदा कोई नहीं आज तक। ऑक्सफोर्ड और इन सब की हार्वर्ड की हिस्ट्री में, बड़े बड़े यूनिवर्सिटीज़ की हिस्ट्री में इतना 18 लैंग्वेज और 18 सब्जेक्ट्स का ज्ञाता बंदा। भाई साहब डॉक्टर अंबेडकर साहब से ज़्यादा पढ़ा लिखा, मतलब उनकी एक एक किताब वो पढ़ लेते थे, मतलब वो बोले थे और एक किताब खत्म करने के अड़सठ घंटे तक वो लगातार जागे थे। ये कैसे कोई पढ़ नहीं पाता है। पूरी लाइब्रेरी उनकी किताबों की थी, इतनी ज्ञान भाई साहब दुनिया भर के कॉन्स्टिट्यूशन में कहाँ क्या बढ़िया है उन सबको लेकर के इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में डाला। किस भारतीय राज्य ने भारत के ओमिक्रोन कोविड संस्करण के पहले दो मामले की सूचना दी है, रिपोर्टिंग की है? तो दोस्तों कर्नाटक में ओमिक्रोन का साउथ अफ्रीका से जो वेरिएंट चला है खतरनाक वाला, वो भारत आ गया है कर्नाटक में। वाराणसी में भी तीन से चार मरीज हो गए हैं करीब। मैं बता रहा हूं कि पिछले दो महीने में एक भी मरीज नहीं था, जीरो मरीज था वाराणसी में, और अभी चार मरीज रिपोर्ट किए गए हैं और मतलब खतरे की घंटी शुरू हो गई है, खतरे की घंटे शुरू हो गई है। शिवानी करिए टोटल 21 केसेस हो गए। तो भाई साहब पूरे खतरे की घंटी है ये। अब आप यही नवंबर दिसंबर में हर साल कोई कोरोना शुरू होता है, चाहे 2002-3 में S A R S virus आया था, चाहे 2012-13 में M E R S virus आया था। कोरोना का जब भी वायरस आया है नवंबर दिसंबर में शुरू हुआ है और अप्रैल में पीक पे गया है। आप 22 अप्रैल पिछले बार भी दोस्तों जो है कि लॉकडाउन लगा था पहली बार घंटा घड़ियाल बजा के, इस बार भी अप्रैल लास्ट में ही पीक पे आया था। होली के बाद मार्च में एकदम भयानक पहुंचा, अप्रैल में लास्ट में पीक पे आया। 27 अप्रैल को मुझे हुआ और उसके बाद मैं एक दो महीने तक के लिए गायब हो गया था। <clears throat> तो दोस्तों यहां पे बच के रहने की जरूरत है, यहां से स्टार्ट ले रहा है, इसको रोकना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो दोस्तों दो लोगों का पता चला है, एक तो जो है 60 ईयर ओल्ड मेल है जो कि दोस्तों आए हैं वहां से, साउथ अफ्रीका से दुबई के रास्ते आए हैं, साउथ अफ्रीका से दुबई के रास्ते हैं। सेकेंड इन्फेक्टेड पर्सन 46 साल के ओल्ड मेल हैं दोस्तों, ये बृहत बेंगलुरु महानगर पालिका से है। अब दोस्तों डायरेक्ट साउथ अफ्रीका की से आए हुए आदमी को तुम रोक लोगे, लेकिन ये इतने होशियार हैं, साउथ अफ्रीका से पहले दुबई गए, फिर दुबई से भारत आए, तो इनको रोका भी नहीं जा पाया। ठीक है, अवधेश कह रहे सर दिल्ली में भी आ गया है, तो सोच लीजिए। तो ये सब डायरेक्ट साउथ अफ्रीका वाली फ्लाइट तो तुम बंद कर दोगे, लेकिन अब कौन साउथ अफ्रीका से तंजानिया गया, कौन साउथ अफ्रीका से दुबई गया, ये कैसे पता चलेगा? दोस्तों किस पूर्व भारतीय राष्ट्रपति की जयंती 3 दिसंबर को मनाई गई? तो भारत के पहले राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद जी की, भारत के पहले राष्ट्रपति, फर्स्ट प्रेसिडेंट दोस्तों, इन्हें जो है कि इनकी जयंती 3 दिसंबर को मनाई गई है।
डीबीएस ग्रुप द्वारा India 2022 outlook shifting to a higher gear report के अनुसार फाइनेंशियल ईयर 23 में भारत की जीडीपी वृद्धि कितनी पहुंचने का अनुमान लगाया है? तो दोस्तों ये जो अनुमान लगाया सेवन परसेंट का अनुमान लगाया गया फाइनेंशियल ईयर 23 में। ठीक है, क्लियर है, बहुत बढ़िया। और 2022 का जो इस बैंक ने अनुमान लगाया था पांच परसेंट लगाया था। और दोस्तों ये जो बैंक है ना, इसने लक्ष्मी विलास बैंक को एक्वायर किया। लक्ष्मी विलास बैंक चेन्नई की थी। ये डीबीएस बैंक इंडिया के हेड है पीयूष गुप्ता, और DBS bank development bank of Singapore दोस्तों ये इंडियाज बेस्ट बैंक है, इंडियाज बेस्ट बैंक है फोर्ब्स के अनुसार। फोर्ब्स के अनुसार दोस्तों इंडिया का बेस्ट बैंक है डीबीएस बैंक। फॉर्चून इंडिया की 50 सबसे सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची में कौन शीर्ष पे? Very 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 important question, क्योंकि ये पिछले साल भी पूछा था। फॉर्चून इंडिया की 50 मोस्ट पावरफुल वीमेन की लिस्ट में दोस्तों यहां पर जो है निर्मला सीतारमन जो है टॉप पर है। निर्मला सीतारमन जो कॉर्पोरेट अफेयर मिनिस्टर हैं, जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं, ये टॉप पर। पहले नंबर पे निर्मला सीतारमन जी हैं, दूसरे नंबर पे नीता अंबानी जी हैं, तीसरे नंबर पे सौम्या स्वामीनाथन जी हैं, डब्ल्यू एच ओ की चीफ साइंटिस्ट हैं, किरण मजूमदार शाह हैं, इंडस्ट्रियल इंडस्ट्रियलिस्ट है, सुचित्रा इला अरुंधति भट्टाचार्य sbi की पूर्व हेड, गीता गोपीनाथ जो आईएमएफ की चीफ इकोनॉमिस्ट थी, अभी जो है डिप्टी एमडी बन गई हैं। टेसा थॉमस जो मंगलयान वाली थी शायद वही है, टेसी थॉमस मंगलयान वाली मैडम जो विद्या बालन जिन्होंने जिनका रोल किया था। इसमें ग्यारहवें नंबर पे आपके अंशुला कांत भी हैं, वर्ल्ड बैंक की जो सीएफओ है। ठीक है, क्लियर है, समझ गए, चलो बहुत बढ़िया। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आप कि किरण मजूमदार शाह जो बायोकॉन लिमिटेड की संस्थापक है, ये चौथे नंबर पे, ठीक है, समझ गए। तो दोस्तों ये पूरा का पूरा जो है टॉप लिस्ट है जिसे आप लोग याद कर लें। इसमें ईशा अंबानी भी है, बहुत सारे लोग हैं लिस्ट में, बहुत सारे लोग हैं। आईएमएफ की जो पहली डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर कौन बनी? आईएमएफ फर्स्ट मैं deputy managing director, deputy MD कौन बना है? तो दोस्तों गीता गोपीनाथ जो कि चीफ इकोनॉमिस्ट थी आईएमएफ की। अब ये चीफ इकोनॉमिस्ट नहीं रही, अब ये डिप्टी एमडी बन गई हैं, अब ये डिप्टी एमडी बन गई हैं दोस्तों, याद रहेगा, ठीक है, क्लियर है। आईएमएफ का 190वां देश कौन सा है? इसका 190वां देश दोस्तों एंडोरा लियोन है, एंडोरा लियोन है। 190 कंट्रीज इसके मेंबर हो गए। इसकी करेंसी है HDR, special drawing rights IMF की करेंसी है। वॉशिंगटन में इसका हेडक्वार्टर है। क्रिस्टालिना जॉर्जीवा इसकी हेड है। Which company signed an MOU with Solar Energy Corporation of India to enhance renewable and environment, social and governance project? Akshay ऊर्जा और पर्यावरण, सामाजिक और शासन परियोजनाओं को बढ़ाने के लिए किस कंपनी ने भारतीय सौर ऊर्जा निगम के साथ टाई अप किया है? तो दोस्तों ये जो है किसने किया है? ओएनजीसी ने किया है। ओएनजीसी ने ये टाई अप किया। ओके, क्लियर है? चलिए, ओएनजीसी ने 2040 तक 10 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी उत्पादन का लक्ष्य रखा है। दोस्तों ग्रामीण और अर्ध शहरी क्षेत्रों में ब्रॉडबैंड प्रवेश बढ़ाने के लिए कॉमन सर्विस सेंटर के साथ टाई अप करने वाली पहली कंपनी का नाम। Common service centre CSC centre दोस्तों जो गांव में जो है कॉल सेंटर के थ्रू गांव के लोगों की समस्याओं को सॉल्व करता है रूरल और अर्बन एरिया में। ब्रॉडबैंड को भी इंक्रीज करने के लिए डिजिटल इंडिया के लिए दोस्तों यहां पर रेल टेल के साथ टाई अप किया गया। किसके साथ किया गया है? रेल टेल के साथ टाई अप किया गया है। ठीक है, क्लियर है, बहुत बढ़िया। देखिए कॉमन सर्विस सेंटर में आधार एनरोलमेंट हो रहा है, कियोस्क बैंकिंग हो रही है, ऑनलाइन भी बिल पेमेंट, रिचार्ज, ये सब गांव में दोस्तों सर्विसेज देने के लिए होता है। डिजिटल सर्विस गांव के लोगों को देने के लिए कॉमन सर्विस सेंटर्स बनाए जाते हैं। रेल टेल के सीएमडी पुनीत चावला, स्थापना जो है 2000 में, और रेल मंत्रालय के अंतर्गत रेल टेल आता है। रेल टेल किसके अंतर्गत आता है? रेलवे मंत्रालय अश्विनी वैष्णव के अंतर्गत आता है। राष्ट्रीय निशानेबाजी में महिला एयर राइफल्स में राजश्री संचेती को कौन सा पदक मिला है? तो गोल्ड मेडल मिला है दोस्तों। राजश्री संचेती जी ने गोल्ड मेडल जीता है women's air rifle in shooting nationals में, इन शूटिंग नेशनल्स में। ठीक है, ओयो द्वारा अपने रणनीतिक समूह के सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों रजनीश कुमार जी को ओयो का जो है एडवाइजर जो है चुना गया है। ओयो का जो है इंडिपेंडेंट डायरेक्टर आपकी दीपा मलिक भी चुनी गई थी, दीपा मलिक भी चुनी गई थी। रजनीश कुमार जी तो क्या बताएं, आंध्र प्रदेश के एडवाइजर, भारत पे के नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन, ओयो के एडवाइजर, आपके और किस किस कंपनी के, पैसिफिक के हो गए। अब तो मैं भूल भी गया हूं ये कितनी कंपनियों के हो गए हैं कि क्या बताएं। एल एन टी इन्फोटेक के ये जो है एडवाइजर है, एच एस बी सी एशिया के हैं, इतनी कंपनियों के हैं कि अब मैं खुद ही भूल जाता हूं कि ये किस किस बैंक हैं। sbi के पूर्व चेयरमैन थे, आईबीए के पूर्व चेयरमैन थे, अभी उनकी book I custodian of the trust. तो भाई साहब ये आदमी तो एग्जाम में आने के लिए रोज कोई ना कोई काम कर रहे हैं, ये एग्जाम में आएंगे मानेंगे नहीं। Which company signed a MOU with THDC India Limited to provide support to develop renewable energy project? तो दोस्तों इसका आंसर होगा आपका Indian renewable energy development agency. इसके साथ टाई अप इन्होंने टीएचडीसी ने किया है। किसने Ballon d'Or striker of the year का अवार्ड जीता है? दोस्तों बैलन डी'ओर का अवार्ड तो सातवीं बार जो है जीता आपके लियोन मेसी ने, लेकिन स्ट्राइकर ऑफ द ईयर का अवार्ड दोस्तों ये रॉबर्ट लेवांडोस्की ने जीता है। रॉबर्ट लेवांडोस्की ने दोस्तों स्ट्राइकर ऑफ द ईयर, दो अवार्ड बैलन डी'ओर में नए शुरू हुए हैं, दो नए अवार्ड शुरू हुए हैं दोस्तों, याद रखिएगा। ठीक है, क्लियर है।
तो इस साल दो नए बेलॉन डियोर अवार्ड पेश किए गए हैं, the striker of the year and club of the year. कौन सा बेस्ट क्लब है? ये बेलॉन डियोर अवार्ड ना क्लब वालों को दिया जाता है जो क्लब में बढ़िया करते हैं, है ना। तो स्ट्राइकर ऑफ द ईयर जो है अवार्ड रॉबर्ट लेवांडोव्स्की को मिला है। तो best club of the year award जो है ये चेल्सी को मिला है। ये क्लब है, क्लब है, है ना। जैसे यूनिकॉर्न आईपीएल की जो है कि चेन्नई सुपर किंग है, वैसे ये चेल्सी बेस्ट क्लब चुना गया है। ये नया अवार्ड है इसलिए पूछा जा सकता है, ठीक है, याद रखेंगे। ओके चलिए, बहुत बढ़िया। रिहाना को किस राष्ट्र के राष्ट्रीय नायक के रूप में नामित किया गया? ये आज का आखिरी क्वेश्चन है, ऐसे आप लोग तुम लोग लंबी सांस लो। Rihanna has been named as the national hero of which nation? तो रिहाना दोस्तों बारबाडोस की राष्ट्रीय नायक के रूप में घोषित की गई है। बारबाडोस दोस्तों, बारबाडोस जो कि 156 साल की गुलामी के बाद अब जाके आजाद हुआ है और सबसे नया रिपब्लिक कंट्री दुनिया का अभी बारबाडोस बना है, जहां पे गणतंत्र हुआ, यानी कि जो ब्रिटेन का जो है गुलाम देश था, ब्रिटेन की गुलामी को क्वीन एलिजाबेथ के गुलामी से बाहर आया है। दोस्तों मैं जो है कि हाफ सेंचुरी इसलिए नहीं किया क्योंकि क्वेश्चन अधूरे ही रहे, अच्छा है, मतलब ये सोच लो अभी मेरे पास कम से कम 20 क्वेश्चन और थे जो मैं आज पढ़ा सकता था। मैं आप सोचो कुछ लोग 10-15 क्वेश्चन पढ़ा करके कर देते हो गया, लेकिन हम कोई भी क्वेश्चन छोड़ते नहीं है। क्वेश्चन की संख्या बहुत ज्यादा हो गई थी इस 2-3 दिन में, तो इसलिए जो है मैंने 50 पे इसको रोक दिया, 49 पे, 49 पे, कि अधूरा है, टू बी कंटिन्यूड, क्योंकि कल मैं उसको ऐड करूंगा। कल भी ज्यादा ही क्वेश्चन रहेंगे, कल भी ज्यादा ही क्वेश्चन रहेंगे, क्योंकि अभी कम से कम 20 से 25 क्वेश्चन मैं नहीं पढ़ा रहा हूं क्योंकि बहुत ज्यादा टाइम हो जाएगा। 50 पे जाके मैं रुक गया कि अब जाने दो यार, 50 नहीं करते हैं, ठीक है। तो ये जो है आज का यही है। इसके आगे का रिवीजन अगर तुम्हें देखना है, अगर रिवीजन देखना है तो कल जो है वाईफाई स्टडी पे मैंने पढ़ाया था पूरा वीकली रिवीजन। मंडे को मैं रिवीजन इसलिए नहीं करता हूं क्योंकि मैंने एक दिन पहले ही वीकली रिवीजन किया होता हूं, और एक ही दिन मैं पढ़ाता हूं वाईफाई स्टडी पे, वो है संडे को 2 बजे। इसका जो है पीडीएफ और लिंक जो है GA by Piyush sir पे मिल जाएगा। तो इस लेक्चर का भी लिंक दोस्तों आपको GA by Piyush sir Telegram channel पे मिल जाएगा, ठीक है, क्लियर है। शाम को मैं जो है आप आरबी सीरीज तो मैंने खत्म कर दी है, वो आठों लेक्चर आप देख लेना। शाम को मैं स्पेशल टॉपिक्स पढ़ाऊंगा, तो आप लोग बताओ, सजेस्ट करो स्पेशल टॉपिक कौन से मैं पढ़ाऊं। अब बर्निंग इशू, स्पेशल टॉपिक्स, इस पर चर्चा होगी ना, जैसे कि COP26 हो गया तो उसकी जो एक एक डिटेल की बात हो जाए, है ना, ऐसी टॉपिक्स। तो आज मैं सोच रहा हूँ COP26 पे ही आज हम लोग चर्चा कर ले शाम को, ठीक है, क्लियर है।
संगीता करी बोल साचे दरबार की जय, बोल साचे दरबार की जय, बोल बांके बिहारी लाल की जय। ओम नमः पार्वती पते, हर हर महादेव। तो चलो दोस्तों आज का सेशन ये रखते हैं। थैंक यू सो मच. साढ़े आठ बजे मिलते हैं ऐप पर। ऐप पर मुझे फॉलो कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, जहां best 200 current affair quiz by poll के थ्रू चल रहा है, जून से स्टार्ट किया है। और लास्ट में बैंकिंग अवेयरनेस भी पढ़ाता हूं, बैंकिंग की पाठशाला, क्योंकि इस बार बैंकिंग भी आएगी इसलिए बैंकिंग की पाठशाला चल रही है। रात को साढ़े दस बजे भी ऐप पे चलती है, वो तो प्योर बैंकिंग की क्लास चलती है। ग्यारह बजे भी मेरी क्लास चल रही है नवंबर की मंथली रिवीजन। तो ऐप पर मुझे फॉलो कर लीजिए। P S R ten code use कीजिएगा, P S R ten code use कीजिएगा, ठीक है। P S R ten code use करना है, ओके। कोई भी डाउट हो Unacademy पे आप पूछ सकते हैं दोस्तों। कुछ भी जो है इनअप्रोप्रिएट लगे तो आप रिपोर्ट भी कर सकते हैं, okay. Thank you so much, शुक्रिया, धन्यवाद, ओके, क्लियर है। इसके आगे का रिवीजन जो है ये आप लोग जो है कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए ओके, बहुत बढ़िया, चलो थैंक यू सो मच, शुक्रिया, धन्यवाद, bye bye, take care, love you all.